हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास ट्वेल्थ की Pol Science की जो हमारी पहली बुक है, इसका ये one shot video है। इसमें आपको सारे most important questions जो है उसका कलेक्शन एक जगह मिल जाएगा। TERM 2 के बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है और ये हिंदी में आपको कराऊंगा मैं। देखिए ट्वेल्थ के Pol Science का एक बार आप सिलेबस देख लो और उसे समझ लो, ठीक है। मेरा नाम है सत्येंद्र प्रताप और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, Eklavya Study Point मेरा यूज़र नेम है। तो चलिए एक बार सिलेबस देख लेते हैं। देखिए ये तीन चैप्टर आपके में आ रहे हैं, सत्ता के वैकल्पिक केंद्र जो इसका पुराना नाम था, नया नाम है सत्ता के नए केंद्र, ठीक है, ये आपको पढ़ना है। दूसरा फिर इसके बाद ये वाला चैप्टर आपका आ रहा है, इसके बाद वैश्वीकरण। तीनों ही चैप्टर के क्वेश्चन मैं आपको Book - 1 के इस वीडियो में करा दूंगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, अ, सारे Important questions आपके सामने स्क्रीन पे है। मार्शल योजना से क्या अभिप्राय है, पेपर में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। देखिए मैं आपको पूरी स्टोरी समझाता हूँ कि आखिर क्या था। देखिए आपको पता है कि जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर था यानी वर्ल्ड वॉर टू था, वो 1939 से 45 तक हुआ था। और ये कहाँ, इससे सबसे ज़्यादा कौन सा, अ, महाद्वीप प्रभावित था, तो आपको पता होगा कि यूरोप प्रभावित हुआ था। यूरोप को अगर हम दो हिस्सों में देखें, एक तरफ पश्चिमी यूरोप, एक तरफ पूर्वी यूरोप, तो ऐसे में यूरोप को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। तो पश्चिमी यूरोप जो था, यूएसए के जो साथ था, ठीक है, पश्चिमी यूरोप को अमेरिका ने दोबारा से उसकी अर्थव्यवस्था को चलाने के लिए जो आर्थिक मदद दी थी, ठीक है, जो उसका पुनर्गठन के लिए जो यू-, अ, अमेरिका ने जो मदद की, उसी को मार्शल योजना के नाम से जानते हैं, ठीक है। समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं। अ, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद अमेरिका ने पश्चिमी यूरोप की अर्थव्यवस्था को पुनर्गठित करने के लिए जबरदस्त आर्थिक मदद की थी। इसको हम किस नाम से जानते हैं? मार्शल योजना के नाम से जानते हैं। मार्शल योजना जो है ये नाइन-, इसके तहत क्या हुआ था, 1948 में, 1948 में यूरोपीय आर्थिक सहयोग संगठन की स्थापना की गई। ये यूरोपीय आर्थिक सहयोग संगठन जो था एक मंच था और इसके द्वारा क्या था कि यूरोप के जो, अ, जो पश्चिमी यूरोप के जो देश थे उनको सहायता पहुंचाई गई थी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना जो हुई थी उन्नीस सौ बानवे में हुई थी, ठीक है। और एनसीईआरटी वाली डेट आपको याद रखनी है, हो सकता है गू-, गूगल वगैरह पे आपको 1993 या कुछ और मिले, लेकिन आपको यही डेट याद रखनी है जो आपको एनसीईआरटी बता रही है। यूरोपीय संघ के दो सदस्य देशों के नाम आपको बताने हैं जो कि संयुक्त राष्ट्र संघ के, अ, जो सुरक्षा परिषद है यानी कि यूएनएससी जो है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, इसके स्थायी सदस्य हैं यानी परमानेंट मेंबर है। तो फ्रांस और ब्रिटेन जो है ये दो ऐसे सदस्य देश हैं जो कि सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं, इनको वीटो पावर मिली हुई है, ठीक है। ये आपने सभी जानते हैं और ये पेपर में बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है। जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे बाहर पेपर में आपके क्वेश्चन बनते नहीं है, ध्यान से वीडियो को देखना आपको। नेक्स्ट है कि यूरोपीय संघ की ऐसी विशेषताएं लिखिए जो उसे एक प्रभावशाली संगठन बनाते हैं। देखिए यूरोपीय संघ एक प्रभावशाली संगठन है, उसके पीछे कई सारे कारण हैं, तो वो आपसे पूछ लिए। तो देखिए यूरोपीय संघ जो है वो आर्थिक, राजनीतिक और कूटनयिक इसका जो प्रभाव है बहुत ज़्यादा है, जबरदस्त प्रभाव आप कह सकते हो।
यूरोपीय संघ के पास दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी सेना है, ठीक है। हम ये कह सकते हैं कि दूसरी सबसे बड़ी सेना है, तो इसका मतलब हम ये भी कह सकते हैं कि बड़ी सैन्य शक्ति है। एक तो ये प्रभावशाली बनाती है इसको। फिर क्या है कि 2016, अब आपको देखो, अब हो सकता है आपके पास ओल्ड एनसीईआरटी हो, तो ओल्ड एनसीईआरटी में यहाँ पे जो डेटा है वो आपको अलग डेट का मिलेगा, लेकिन जो न्यू एनसीईआरटी है उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। तो आपके पास एनसीईआरटी जरूर चेक कर लेना। 2016 में ये दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था थी, ठीक है। और इसका जो सकल घरेलू उत्पाद की बात करें तो सत्रह हजार अरब डॉलर था, जबकि ओल्ड एनसीईआरटी में आपको अलग डाटा मिल सकता है, तो कोई कमेंट ना करे, आप अपने एनसीईआरटी को बदल लें, ठीक है, अगर आपको डाटा अलग मिल रहा है तो। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और देखिए इसके जो दो सदस्य हैं, जो फ्रांस और ब्रिटेन, वो क्या है, सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं, जिनको वीटो पावर भी मिली हुई है, इसलिए भी ये प्रभावशाली है। और इसकी जो मुद्रा है, यानी इसकी जो करेंसी है यूरो, ठीक है, यूरो जो है वो डॉलर के लिए खतरा है, यानी अमेरिका के डॉलर के लिए खतरा बन सकती है, इतनी जबरदस्त इनकी मुद्रा है। विश्व व्यापार में अगर बात करें तो सबसे बड़ी हिस्सेदारी आती है इसकी। और इनका रक्षा बजट की बात करें तो वो भी बहुत ज़्यादा है, इनके पास परमाणु हथियार भी काफ़ी हैं। तो इस तरीके से देखिए इतना सब कुछ है यूरोपीय संघ के पास, इसीलिए ये एक प्रभावशाली संगठन बन जाता है, ठीक है। तो इतने सारे आपको यहाँ पे पॉइंट बताएँ, इनमें से आप दो चार पॉइंट, जैसे कि आपके पेपर में क्वेश्चन आता है, दो नंबर में आता है दो पॉइंट लिख देना, चार में आता है चार लिख देना, ठीक है। तो आपको ये पॉइंट लिखना है और थोड़े थोड़े इसको एक्सप्लेन कर देना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यूरोपीय संघ के झंडे की विशेषता बताओ। ये पेपर में बहुत ज्यादा आता है, आपके सामने ये इमेज दे देंगे और आपसे बोल देंगे बताइए ये क्या है, तो ये यूरोपीय संघ का झंडा है, सबसे पहले आपको या, याद रखना है, ठीक है। यूरोपीय संघ का जो झंडा है इसमें गोल्डन कलर के बारह सितारे हैं, ठीक है, बारह स्टार आपको दिखेंगे ये। तो कितने सितारे हैं? बारह सितारे हैं। ये यूरोप के लोगों की एकता और मेल मिलाप का प्रतीक है, ठीक है, एकता और मेल मिलाप का प्रतीक है, क्योंकि यूरोप में बारह जो नंबर होता है ना, बारह जो संख्या होती है उसको मतलब सही माना जाता है, यानी बारह की संख्या को पारंपरिक रूप से पूर्णता, समग्रता और एकता का प्रतीक माना जाता है, वहां पे अच्छा माना जाता है बारह को, इसलिए ये है। तो इस तरीके से ये यूरोपीय झंडे के विशेषताएं आपसे पूछी जा सकती है, पेपर में आ सकता है, ठीक है, इमेज को ध्यान से देख के चलो। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, मॉस्ट्रिक्ट संधि। अब यहाँ पे देखो टाइपिंग की थोड़ी सी मिस्टेक है, ऐसे लिखा जाएगा मॉस्ट्रिक्ट। जो मॉस्ट्रिक्ट संधि थी ये इस संधि के तहत किस क्षेत्रीय संगठन का गठन हुआ था? तो इस संधि के तहत यूरोपीय संघ का गठन हुआ था 1992 में। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। यूरोपीय संघ के पास क्या क्या है? तो इसके पास अपना झंडा है, अभी आपने देखा ये यूरोपीय संघ का झंडा है, ठीक है। इसके पास अपना गान है, जैसे कि हमारा राष्ट्रगान होता है या अलग अलग देशों का, तो ये है। इसके बाद इनके पास अपना स्थापना दिवस है और अपनी मुद्रा है। मुद्रा कौन सी है इनकी? यूरो है। अभी हमने यूरो के बारे में पढ़ा था जो कि अमेरिकी डॉलर के लिए खतरा बन सकती है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखने हैं, पेपर में बहुत पूछे जाते हैं।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि आसियान संगठन के बारे में चर्चा कीजिए, आसियान के बारे में बताइए। तो आसियान के बारे में चार पांच पॉइंट इंपॉर्टेंट है जो आपको बिल्कुल याद होने चाहिए। एक तो सबसे पहले देखिए, आसियान जो है ये दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संगठन है, ठीक है, दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संगठन है, बिल्कुल याद कर लो। इसकी स्थापना जो हुई थी वो 1967 में हुई थी और एक बैंकॉक घोषणा पत्र जो था उस पर हस्ताक्षर किए गए थे, इसके बाद इसकी स्थापना की गई थी। ये भी लाइन आपको याद रखनी है। अब जब इसकी स्थापना हुई थी ना, उस समय में इसके सदस्यों की संख्या केवल पांच थी। देखो ये आपको बिल्कुल नोट डाउन कर लेना है कि स्थापना के समय इसमें केवल पांच सदस्य देश थे। इसमें कौन कौन से देश थे? इंडोनेशिया था, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड, ये पांच देश थे। लेकिन बाद में पांच देश इसमें और शामिल हो गए, यानी पांच तो पहले ही थे, पांच और शामिल हो गए तो टोटल दस हो गए। तो बाकी के पांच कौन से? Brunei Darussalam, Vietnam, Laos, Myanmar, Cambodia, ये बाद में शामिल हुए थे। तो टोटल संख्या यहाँ पे दस हो जाती है। तो ये चीजें बिल्कुल आपको याद रखना है, ठीक है। ये एक क्षेत्रीय संगठन है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आगे है कि आसियान जो संगठन है इसके उद्देश्य बताइए। तो आसियान का उद्देश्य क्या था कि आर्थिक विकास जो है वो तेज करना, ठीक है। जो इसके सदस्य देश है जैसे फिलीपींस, सिंगापुर, थाईलैंड, अभी हमने पढ़ा, Indonesia, Malaysia, Brunei Darussalam, Vietnam, Cambodia, Laos, Myanmar, ये जो इसके देश है, इन देशों के बीच में आर्थिक विकास को तेज करना, ये इसका क्या है, उद्देश्य है। सामाजिक और सांस्कृतिक विकास करना, ठीक है, ये भी इसका उद्देश्य है। कानून का शासन स्थापित करवाना और क्षेत्रीय शांति को बढ़ावा देना, ये इसके उद्देश्य हैं। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको बिल्कुल याद करना है। और एक चीज याद रखनी है, ओल्ड एनसीईआरटी अगर आपके पास है तो उसको ना पढ़ें, क्योंकि न्यू एनसीईआरटी जो आपकी अभी जो, अ, एनसीईआरटी की वेबसाइट पे मिल जाती है उसमें कुछ पॉइंट चेंज है, काफ़ी डाटा, डाटा जो है वो चेंज मिलता है, तो आपको वो थोड़ा सा ध्यान रखना है, नहीं आपके पेपर में क्वेश्चन गलत हो सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, आसियान क्षेत्रीय मंच की स्थापना कब हुई? अब यहाँ पे बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं। अभी हमने क्या पढ़ा, यहाँ पे पढ़ा हमने कि आसियान की स्थापना जो थी वो 1967 में हुई थी, ठीक है। लेकिन एक क्वेश्चन है कि आसियान क्षेत्रीय मंच, और बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं आसियान और आसियान क्षेत्रीय मंच इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। आसियान क्षेत्रीय मंच की स्थापना कब हुई? 1994 में हुई, ये ठीक है। लेकिन अगर आपसे पूछे आसियान की स्थापना कब हुई तब आपको लिखना है 1967। ये दोनों क्वेश्चन कंफ्यूज करते हैं बच्चों को, तो दोनों को बिल्कुल अलग-अलग दिमाग में बिठा लो। आसियान की स्थापना 1967, आसियान क्षेत्रीय मंच की स्थापना 1994, कभी गलत नहीं करना पेपर में, ठीक है। इसकी स्थापना 1994 में हुई। आसियान क्षेत्रीय मंच के उद्देश्य क्या है, ठीक है, तो इसके उद्देश्य देखियो, इसके उद्देश्य है कि आसियान के देशों की सुरक्षा होनी चाहिए, सुरक्षा करना, ठीक है। विदेश, आसियान के जो देश हैं उनकी विदेश नीतियों में तालमेल बनाए रखना, ये भी इसका उद्देश्य है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, पेपर में बहुत पूछे जाते हैं।
आसियान क्षेत्रीय मंच की स्थापना कब हुई? आई थिंक ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, अभी हमने जस्ट ये स्लाइड दो बार आ गई है, ठीक है, अभी हमने इसे पढ़ा है, कोई बात नहीं, हम आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। आसियान शैली से क्या अभिप्राय है? अब देखिए शैली का मतलब यहाँ पे स्टाइल से है, ठीक है। आसियान का काम करने का अपना एक अलग स्टाइल है, इसी को आसियान शैली कहा जाता है। तो आखिर क्या है, देखिए आसियान का जो काम करने का तरीका वो है अनौपचारिक, टकराव रहित, कोई टकराव नहीं होना चाहिए, सहयोगात्मक, एक दूसरे का सहयोग करना, मेल मिलाप का नया उदाहरण पेश करके आसियान ने काफी नाम कमाया, इसी को आसियान शैली कहा जाने लगा, ठीक है। यानी कि आसियान का जो काम करने का तरीका है अनौपचारिक रूप से काम करता है, बिना किसी मतलब टकराव रहित काम है, एक दूसरे का सहयोग करते हैं ये देश, ठीक है। इस तरीके से इन्होंने जो काम किया इसी को आसियान शैली के नाम से जाना जाने लगा। तो ये दो लाइन है, याद कर लो, और ये इंपॉर्टेंट बहुत है, पेपर में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। ये सारे वो क्वेश्चन लिए मैंने जो पिछले दस साल के पेपरों में बार बार रिपीट होते हैं, बहुत ज़्यादा इनके चांस है, रिपीटेड क्वेश्चन है, इसीलिए कह रहा हूँ कि ज़्यादा फोकस करना, ये क्वेश्चन यही पेपर में आपके देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन देखो, आसियान के प्रमुख तीन स्तंभ बताइए। ऐसा कहा जाता है कि आसियान के तीन प्रमुख स्तंभ है जिसपे ये टिका हुआ है। तो तीन स्तंभ कौन से? एक तो है आसियान सुरक्षा समुदाय, दूसरा है आसियान आर्थिक समुदाय, तीसरा है आसियान सामाजिक सांस्कृतिक समुदाय। अब देखो सुरक्षा समुदाय, इसका काम क्या है? इसका काम है कि जो आसियान के जो देश हैं उनके बीच में जो क्षेत्रीय विवाद हो जाते हैं ना, या उन उन विवादों को सैनिक टकराव तक ना ले जाने पर सहमति। यानी कि मान लो आसियान के कोई दो देश हैं, उनके बीच में आपस में कोई विवाद हो जाए तो उस विवाद को वहीं पे रोक देना, उसको मतलब ये नहीं कि सैन्य टकराव तक पहुंचे, उसको उससे पहले ही रोकना, ये इसका काम है, समझ गए। अब आर्थिक समुदाय का काम क्या है, नाम से ही आपको पता लग रहा है, तो आर्थिक का मतलब कुछ ना कुछ अर्थव्यवस्था से रिलेटेड होगा। तो देखिए आसियान देशों का, ठीक है, यहाँ पे टाइपिंग की मिस्टेक थी, आसियान देशों का बाजार और उत्पादन आधार तैयार करना, यानी आसियान देशों का बाजार और उत्पादन आधार तैयार करना, ठीक है। ये क्या है, यहाँ पे साझा आएगा, ठीक है, ये रांझा टाइप हो गया था, ये साझा होगा, यानी आसियान देशों का साझा बाजार, यानी कि आपस में ये एक दूसरे से व्यापार कर सकें, एक दूसरे का सामान इंपोर्ट एक्सपोर्ट यहाँ पे हो, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा व्यापार को बढ़ावा मिले, बाजार मूलक कहीं ना कहीं व्यवस्था को समर्थन था इनका। तो इस तरीके से ये हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, आपको बिल्कुल याद करना है, पेपर में बहुत ज़्यादा आता है, याद रखें। अगला है कि आसियान सामाजिक सांस्कृतिक समुदाय का काम है कि आसियान देशों के बीच में सामाजिक विकास हो, सांस्कृतिक विकास हो, इस पे ध्यान देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत ने किन आसियान देशों के साथ मुक्त व्यापार समझौता किया? अब यहाँ पे एक चीज देखिए, जिन बच्चों के पास ओल्ड एनसीईआरटी है, पुरानी एनसीईआरटी, उनकी बुक में मिलेगा सिंगापुर और थाईलैंड, यानी कि भारत का सिंगापुर और थाईलैंड के साथ मुक्त व्यापार समझौता था।
लेकिन जो अभी पिछले एक दो साल पुरानी जो लेटेस्ट एनसीईआरटी है उसमें आप देखोगे अगर तो आपको वहाँ पे मलेशिया भी मिलेगा। याद रखें, मलेशिया, सिंगापुर और थाईलैंड। तो आपको ये चीज़ें याद रखनी है, हो सकता है आपके पेपर में आ जाए, ठीक है। और आप ओल्ड वाला डाटा लिखो और क्या पता आंसर में उन्होंने मलेशिया भी दे रखा हो, तो उस तरीके से फिर आपके नंबर कटेंगे। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है मलेशिया, सिंगापुर, थाईलैंड तीनों ही नाम लिख देना वहाँ पे, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। आगे चलते हैं। भारत ने लुक ईस्ट, जिसको हम पूर्व की ओर देखो या पूर्व की ओर चलो की नीति कहते हैं, कब अपनाई थी? तो देखिए भारत ने उन्नीस सौ इक्यानवे में पूर्व की ओर चलो की नीति अपनाई थी। इसके तहत पूर्व की ओर चलो की नीति का मतलब क्या है, समझ रहे हो? इसका मतलब यह है कि जो, जो, जो दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्र हैं जैसे Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, इनके साथ व्यापार को बढ़ावा देना, इनकी तरफ जाना, इनके साथ संधियाँ समझौते करना, ये थी पूर्व की ओर चलो की नीति, ठीक है। तो ये कब अपनाई गई थी? 1991 में, जब भारत में आर्थिक सुधारों की नीति आई थी, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये तो आपकी एनसीईआरटी दोनों में मिल जाएगा, बट ये एक नया पॉइंट है जो आपको ओल्ड एनसीईआरटी में नहीं मिलेगा, ये नई एनसीईआरटी में मिलेगा। देखिए भारत ने एक्ट ईस्ट, अब यहाँ ध्यान से देखिए, भारत ने एक्ट ईस्ट की नीति कब अपनाई? तो ये 2014 में, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, 2014 में अपनाई। तो ये दोनों क्वेश्चन याद करने हैं, पेपर में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पेपर में काफी आता है, ये आपके सामने इमेज दे देंगे और आपसे बोल देंगे बता, इससे, इस इमेज से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपसे पूछ लेंगे। तो आपको अगर ये पिक्चर का पता होगा पहले से कि ये क्या है तो आप आराम से बता पाओगे। तो देखिए ये है आसियान का झंडा। क्या है ये? आसियान का झंडा। हमने यूरोपीय संघ का झंडा देखा था जिसमें 12 स्टार थे, आपको याद होगा। ऐसे ये आसियान का झंडा है। इसमें क्या है, आप ऊपर नीचे देखोगे ध्यान से तो आपको कुछ दिखेगा। क्या है ये? ये है धान की 10 बालियाँ। धान जो होता है चावल जिसमें होता है, ठीक है, धान की 10 बालियाँ हैं जो दक्षिण पूर्व एशिया के 10 देशों की तरफ इशारा करती हैं, जो आपस में मित्रता और एकता के धागे से बंधे हुए हैं और वृत्त आसियान की एकता का प्रतीक है, ठीक है। ये वृत्त जो है ये आसियान की एकता का प्रतीक है और ये जो 10 बालियाँ हैं ये इसके जो 10 सदस्य देश हैं उनकी, उनकी एकता और मित्रता पर की ओर संकेत करती है। आई होप आपको समझ में आया होगा। तो ये बिल्कुल याद रखें, पेपर में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन, चीन की क्रांति जो थी वो कब और किसके नेतृत्व में हुई थी? तो चीन की क्रांति हुई थी 1949 में, यानी चीनी क्रांति कब हुई थी? 1949 में। किसके नेतृत्व में? तो वहां के एक नेता थे जिनका नाम था माओ। इन माओ के नेतृत्व में ये क्रांति हुई थी, ठीक है। ये क्वेश्चन दोबारा से आ गया है, इसको कोई नहीं, इसको हटा देते हैं, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, चीन द्वारा 1970 के दशक में दो बड़े महत्वपूर्ण फैसले कौन से लिए गए थे? तो चाइना ने क्या था, अब मैं आपको बताऊं, चाइना पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आगे भी है, मैं वहीं डिटेल में बता दूंगा। यहाँ पे इस पॉइंट को देख लो पहले। चीन ने 1970 के दशक में दो बड़े बदलाव, तो 1970 के दशक का मतलब यहाँ पे 1970 से लेके 1980 के बीच, इन 10 साल के बीच में ऐसे दो बड़े फैसले बताने हैं जिससे चाइना को काफ़ी फ़ायदा हुआ हो। तो देखिए, चीन ने क्या करा, 1972 में अमेरिका से संबंध बनाकर अपने राजनीतिक और आर्थिक एकांतवास को खत्म किया। देखिए क्या था कि जो चीन था ना, ये मतलब बाहर से व्यापार नहीं करता था उस समय में, साम्यवादी व्यवस्था को अपना रखा था इसने, ठीक है, बाहर से कोई व्यापार वगैरह करते नहीं थे ये, अपने संसाधनों पे ही निर्भर थे पूरी तरीके से। अमेरिका जैसे देशों से बनती नहीं थी क्योंकि ये साम्यवादी था, तो जाहिर सी बात है सोवियत संघ यानी यूएसएसआर के करीब था। तो ऐसे में चाइना ने क्या करा, गुपचुप तरीके से 1972 में अमेरिका से दोस्ती करी, ठीक है, और अपना जो राजनीतिक एकांतवास था उसको खत्म किया। ये बहुत बड़ा फैसला था, पहला फैसला तो आप ये मान लो। दूसरा फैसला देखो, 1973 में क्या हुआ, जो चीन के प्रधानमंत्री थे, ठीक है, चाऊ एन लाई, इनका नाम है चाऊ एन लाई, इन्होंने कृषि के क्षेत्र में, उद्योग के क्षेत्र में, सेना के क्षेत्र में और विज्ञान और टेक्नोलॉजी या, यानी विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में आधुनिकीकरण के चार प्रस्ताव रखे, यानी इनको मॉडर्न किया जाएगा, इसको आधुनिक किया जाएगा। तो ये दो बड़े बदलाव हैं, ठीक है। और एक तीसरा भी अगर हम बात करें, तीन पूछ ले तो 1978 वाला आप लिख देना कि देंग शियाओपिंग के नेतृत्व में जब इन्होंने मुक्त द्वार की नीति अपनाई थी, वो भी एक बड़ा बदलाव हो जाएगा, ठीक है। लेकिन इन दोनों को पहले लिखेंगे हम। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। चीन में कब और किसने मुक्त द्वार की, यानी जिसे ओपन डोर या फिर खुले द्वार की नीति कहते हैं, ये नीति किसने अपनाई थी? तो ये 1978 में अपनाई गई थी। याद रखें, चीन ने 1978 में, ठीक है, ये नीति अपनाई थी, मुक्त द्वार की नीति। और किसके नेतृत्व में? तो नेता जो थे वो थे देंग शियाओपिंग। ये नाम थोड़ा आपको याद रखने में दिक्कत आएगी, पर आप इसको याद रखें, देंग शियाओपिंग जो नेता थे इनके नेतृत्व में। अगला प्रश्न है कि चीन ने खेती और उद्योग का निजीकरण कब किया? चाइना जो है इसने खेती और उद्योग का निजीकरण कब किया? देखिए, चाइना में साम्यवादी व्यवस्था थी, लेकिन चीन ने शॉक थेरेपी को नहीं अपनाया था जैसे कि बाकी देशों ने अपनाया था। चीन ने क्या करा, अपनी अर्थव्यवस्था को स्टेप बाय स्टेप यानी चरणबद्ध तरीके से खोला, ठीक है। बड़े बड़े फैसले लिए, लेकिन एक बार में नहीं लिए। पहले की जैसे कि आपने अभी देखा 1972 के आसपास आप देख रहे हो, ठीक है, कि अमेरिका से दोस्ती कर रहा है, फिर उसके बाद वो चार क्षेत्रों में आधुनिकीकरण कर रहा है, फिर 1978 में मुक्त द्वार की नीति अपना रहा है, फिर 1982 में खेती का निजीकरण कर दिया, उसके बाद 1998 में उद्योगों का निजीकरण कर दिया। तो आप देख रहे हो स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे कुछ वर्षों के अंतराल में इन्होंने अपने देश के अंदर बदलाव करे। तो ये आपको बिल्कुल याद रखने हैं, ठीक है। खेती का निजीकरण कब करा? 1982 में। उद्योग का निजीकरण कब करा? 1998 में। इंपॉर्टेंट याद रखो। आगे चलते हैं। एक क्वेश्चन है और अथवा करके दे रखा है मैंने, यानी कि और, दोनों क्वेश्चन आ जाए, आंसर एक जैसा ही लिखना है। क्वेश्चन ऊपर का भी देखो पहले, चीनी अर्थव्यवस्था जो है उसकी उन्नति के लिए उत्तरदायी कारकों की व्याख्या कीजिए। यानी चाइना जो था पहले डेवलप नहीं था ज़्यादा, ठीक है, लेकिन बाद में अचानक से डेवलप हो गया बहुत ज़्यादा।
तो उसके पीछे कारण क्या है, आपको ये बताने हैं। अगला क्वेश्चन है कि किस आधार पे कहा जा सकता है कि 2040 तक चाइना जो है यानी चीन जो है वो दुनिया की सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति अमेरिका से भी आगे निकल जाएगा। यानी ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि 2040 में अमेरिका से भी आगे पहुंच जाएगा चाइना। तो आखिर ऐसे क्या कारण है जिसकी वजह से ऐसा कहा जा रहा है? एक जैसा ही आंसर बनेगा दोनों का, ध्यान से सुनना। और मैंने थोड़ा बड़ा आंसर लिखा हुआ है ताकि मैं आपको विस्तार से समझा सकूं, समझना इसे। देखिए पूरी स्टोरी समझाता हूं तब आपको समझ में आएगा। 1949 में क्या हुआ, चीन के जो नेता थे माओ, इनके नेतृत्व में यहाँ पे चीनी क्रांति हुई। आपको पता है साम्यवादी व्यवस्था को अपना रखा था इन्होंने, यूएसएसआर के करीब था ये। तो ये क्या करते थे, अ, इनकी जो अर्थव्यवस्था थी वो सोवियत मॉडल पे आधारित थी। चीन जो था आर्थिक रूप से पिछड़ा था क्योंकि ज़्यादा व्यापार वगैरह किसी से करता नहीं था। अमेरिका जैसे देशों से, पूंजीवादी देश जो थे, पूंजीवादी कैपिटलिस्ट देश, उनसे इनकी कोई खास दोस्ती वगैरह थी नहीं, ठीक है। चीन ने पूंजीवादी दुनिया से अपने रिश्ते तोड़ लिए थे, ये भी हम समझते हैं अच्छे से। ऐसे में चीन के सामने एक मजबूरी थी। मजबूरी क्या थी कि उसके पास जो भी संसाधन है ना, उसको अपने संसाधनों से ही गुजारा करना पड़ेगा, ठीक है। और कोई दूसरा रास्ता नहीं था क्योंकि भाई अमेरिका जैसे देशों से रिश्ता तोड़ रखा है, ये था। तो इसलिए चीन जो था धीरे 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 मतलब गिरता जा रहा था। गिरने का मतलब है कि मतलब उसकी अर्थव्यवस्था में वो विकास नहीं था। लेकिन ठीक है, ये शुरुआत की बात है, जब उन्होंने ये, अ, 1949 वाली क्रांति हुई थी उससे लेकर 1970 के दशक तक यही हाल चला। लेकिन चीन को ऐसा लगा कि हमें अगर डेवलप होना है, हमें विकास करना है, तो हमें बड़े बदलाव करने पड़ेंगे, ठीक है। तो चीन के नेताओं ने 1970 के दशक में बड़े फैसले लिए और इन बड़े फैसलों ने चीन की कायाकल्प कर दी, यानी बिल्कुल बदल दिया। कहाँ चाइना एक ऐसा देश था जो डेवलप भी नहीं था, बिल्कुल मतलब बुरे हाल थे, और अचानक से कुछ बड़े फैसलों ने चीन को मतलब चीन के मतलब विकास के आप ये लगा लो पंख लगा दिए, बिल्कुल चाइना बहुत तेजी से विकास किया। तो आखिर क्या थे वो, ये याद रखने हैं। तो देखो, चीन ने 1972 में अमेरिका से अपनी दोस्ती की। अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा, अमेरिका से पहले वो दोस्ती नहीं थी, उसने 1972 में दोस्ती कर ली और राजनीतिक एकांतवास खत्म हो गया। ये एक ऐसी घटना थी जिससे चाइना को बहुत फायदा मिला। अब दूसरी घटना देखो जिससे चाइना को बहुत फायदा मिला। यहाँ के प्रधानमंत्री थे जिनका नाम था चाऊ एन लाई। अभी हमने नाम पढ़ा था चाऊ एन लाई। इन्होंने क्या करा 1973 में कृषि में, उद्योग में, सेना में और विज्ञान और टेक्नोलॉजी में, यानी इन चार क्षेत्रों में इनको महसूस हुआ कि इसको आधुनिक करना है, हमको इसको मॉडर्न करना है, यहाँ पे विकास चाहिए। तो इन्होंने कृषि के क्षेत्र में, उद्योग के क्षेत्र में, सेना के क्षेत्र में और विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में आधुनिकीकरण के चार प्रस्ताव रखे। इससे भी चाइना को फायदा हुआ। यानी ये दो घटनाएं ऐसी थी जिससे चीन को बहुत फायदा हुआ। लेकिन एक तीसरी घटना भी थी जिससे चीन विकास कर गया। ये सबसे महत्वपूर्ण घटना है।
1978 में जो नेता थे इनके देंग शाओपिंग, इन्होंने एक फैसला लिया कि चीन में आर्थिक सुधार किए जाएंगे और मुक्त द्वार की नीति अपनाई जाएगी। मुक्त द्वार की नीति का मतलब है चीन ने अपने दरवाजे खोल दिए कि अब हम क्या करेंगे, दुनिया से व्यापार करेंगे, तुम हमारे पास आओ व्यापार करो, हम तुमसे व्यापार करेंगे। यानी व्यापार जो पहले चाइना नहीं कर रहा था जब वो साम्यवादी व्यवस्था में था, लेकिन अब उसने उस व्यवस्था से बाहर निकल के व्यापार को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा दिया, खुले द्वार की नीति अपनाई। ये तीन ऐसी घटनाएं हैं जिससे चीन ने बहुत ज़्यादा विकास किया, या आप कह सकते हो चीन के लिए बहुत अच्छे फैसले थे। अब चीन का बाहरी व्यापार शुरू हो गया था। तो स्टोरी पूरी समझते हुए चलना, थोड़ा बड़ा आंसर लिखा है लेकिन आपको समझा रहा हूं इसलिए। चीन ने क्या करा, बाजार मूलक अर्थव्यवस्था, ये जो होता है ये कैपिटलिज्म में, यानी ये पूंजीवाद में होती है ये चीजें, और चीन तो साम्यवादी देश था, लेकिन चीन ने साम्यवादी व्यवस्था को धीरे धीरे छोड़कर कहीं ना कहीं पूंजीवादी व्यवस्था की तरफ अपना रुख किया और इस व्यवस्था को अपनाया, खूब व्यापार किया, फायदा हुआ उसे। फिर उसने चीन ने एक और काम ऐसा कर दिया जिससे उसको बहुत फायदा हुआ, उसने खेती का निजीकरण कर दिया। अब उससे जो ग्रामीण व्यवस्था थी उसकी बहुत ज़्यादा सुधर गई। फिर उसने देखा कि भाई इससे तो फायदा है, उसने उन्नीस सौ अंठानवे में उद्योगों का भी निजीकरण कर दिया, उससे चाइना को और ज़्यादा फायदा हुआ। यानी कि चीन पहले बिल्कुल भी डेवलप नहीं था, लेकिन उनके नेताओं ने कुछ ऐसे फैसले लिए जिसके बाद चाइना बहुत डेवलप हो गया। वो चार पांच फैसले आपके सामने स्क्रीन पे थे, ठीक है। तो इतना देख के आपको समझ में तो आ गया होगा कि चाइना क्यों 2040 में अगर ऐसा ही होता रहा ना तो 2040 में अमेरिका से आगे निकल जाएगा। तो एक क्वेश्चन ये भी पूछ सकते हैं कि बताइए 2040 तक चीन दुनिया की सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति अमेरिका से आगे निकल जाएगा, तो वो क्यों निकल जाएगा? तो इसके पीछे कुछ कारण है। देखो, इनके द्वारा अपनाई गई आर्थिक नीति जिसके कारण कृषि उत्पाद और ग्रामीण आय में वृद्धि हुई, अगर ऐसा ही होता रहा तो जरूर आगे निकल जाएगा। दूसरा, ग्रामीण अर्थव्यवस्था जो थी उसमें बहुत ज़्यादा उन्नति देखी गई क्योंकि इनकी नीतियां सही थी, इसलिए। आगे है कि उद्योग और कृषि दोनों क्षेत्र में चीन को फायदा हुआ, ठीक है, ये भी हो जाएगा पॉइंट। चीन के पास विशाल विदेशी मुद्रा भंडार आया, पहले इनके पास बिल्कुल भी नहीं था विदेशी मुद्रा भंडार क्योंकि व्यापार करते नहीं थे। जब इन्होंने व्यापार शुरू करा तो इनके पास फॉरेन करेंसी भी बहुत ज़्यादा हो गई, अब इसलिए भी इनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुआ। चीन जो है 2001 में विश्व व्यापार संगठन में शामिल हो गया, यानी अब इसमें भी मतलब कहीं ना कहीं इसका महत्व बढ़ा। चीन ने दुनिया के बाजार में अपनी धाक जमाई क्योंकि चाइनीज़ जो आइटम है, जो चीज़ें हैं वो दुनिया भर में बिकती हैं। तो ये कुछ कारण ऐसे हैं जिसकी वजह से चीन अगर ऐसा होता रहा तो शायद 2040 में दुनिया में अमेरिका से भी आगे निकल जाएगा, ऐसा अनुमान लगाया जाता है। तो इस तरीके से आपको अपने आंसर को एक्सप्लेन करना है, ठीक है। आपको सारी चीज़ें समझाई है, उम्मीद करता हूँ एक एक चीज़ आपको समझ में आ रही होगी। अगर जरा भी आपको लगे समझ में नहीं आ रहा तो वीडियो को दो बार देखो और चैप्टर की डिटेल वीडियो जहाँ पे मैंने एक्सप्लेन किया उसको जरूर देखो ताकि आपको क्वेश्चन आंसर समझ में आए।
अगला क्वेश्चन है भारत और चीन के बीच में विवाद के कारण बताइए। तो देखिए भारत और चीन पड़ोसी देश हैं, इनके बीच में कुछ मुद्दों को लेकर विवाद है। वो देखिए जैसे कि भारत में आप देखोगे जो जम्मू कश्मीर वाला जो हिस्सा है, आप मैप में देखोगे तो उसमें जो अक्साई चीन कुछ ऐसा हिस्सा है लद्दाख की साइड, इधर की साइड, जहाँ पे चीन अपना दावा करता है कि वो उसका है, अक्साई चीन कहा जाता है जिस हिस्से को, ठीक है। तो ये जो हिस्सा है इसको लेकर विवाद है, यानी जम्मू कश्मीर में अक्साई चीन वाले इलाके को लेकर विवाद है, ये विवाद का कारण है। दूसरा, भारत के मैप में आप देखोगे जब ये जो इधर अरुणाचल प्रदेश वाला जो आपको हिस्सा दिखता है अरुणाचल प्रदेश का, यहाँ पे भी चाइना जो है बहुत सारे हिस्सों पे अपना आ, अपना हक जताता है, कहता है कि ये हमारा है। तो इस बात को लेकर भी विवाद है। तो अरुणाचल प्रदेश में भी विवाद है, जम्मू कश्मीर वाले हिस्से में भी विवाद है। तो दो तो सीमा विवाद वाले मुद्दे हो गए। फिर क्या हुआ, जब चीन ने तिब्बत पे कब्जा किया था, ठीक है, उसके बाद भी थोड़ा थोड़ा विवाद शुरू हो गया था, क्योंकि बाद में दलाई लामा जो थे, जो तिब्बत के नेता थे, इन्होंने भारत से शरण मांगी थी और भारत ने उनको अपने देश में शरण दे दी थी। तो उनको जब हमने शरण दी तो चीन नाराज हो गया। चीन ने कहा कि भारत ने पंचशील समझौतों का उल्लंघन किया है, वो हमारे अंदरूनी मामले में दखल अंदाजी कर रहा है। तो ये एक विवाद का मुद्दा बन जाता है तिब्बत और दलाई लामा, ठीक है। और भारत चीन युद्ध 1962, ये भी एक कहीं ना कहीं खिटपिट वाला मुद्दा बन चुका था कि चाइना ने भारत पे आक्रमण कर दिया, भारत उस पर इतना विश्वास जताता था और इसने क्या करा, भारत पे आक्रमण किया। तो ये भी एक मुद्दा बन जाता है। तो ये कुछ ऐसे मुद्दे हैं जिसके कारण भारत और चीन के बीच में विवाद है, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है कि ये चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो यहाँ तक तो हमारे सारे एनसीईआरटी के क्वेश्चन हो जाते हैं, लेकिन आपके सिलेबस में ना कुछ ऐसे टॉपिक भी जुड़े हुए हैं जो कि आपके एनसीईआरटी में आपको नहीं मिलेंगे, उससे भी कुछ क्वेश्चन आपके पेपर में आ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को ध्यान से देखिए, मैं आपको क्वेश्चन वो भी कराता हूँ न्यू टॉपिक के। सबसे पहले देखिए सार्क, इसको हिंदी में दक्षेस भी कहा जाता है, ठीक है, हिंदी में दक्षेस भी कहा जाता है, कई बुक में आपको मिलेगा, ठीक है। इसको हम सार्क पढ़ेंगे। तो देखिए सार्क की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पिचासी में, 1985 में। कहाँ पे हुई थी? ढाका में हुई थी। अब आपको मुझे कमेंट में बताना है, आपको सबसे पहले आप अपना नाम लिखना है और उसके बाद आपको आंसर लिखना है कि ढाका जो है वो किस देश में है, ठीक है। ढाका जो है, जगह जो है ढाका, वो किस देश में है, आप मुझे कमेंट में बताइए, ठीक है। और ये जो सार्क जो है ना, जो दक्षेस जिसको कहा जाता है, इसका जो हेडक्वार्टर है यानी इसका जो मुख्यालय है ये कहाँ पे, ये काठमांडू में है। और काठमांडू कहाँ पे है ये आप सभी जानते होंगे, ये नेपाल में है, ठीक है। तो आप मुझे इसका आंसर बताइए। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन, सार्क से पूछा जा सकता है। अब सार्क के सदस्य देशों की बात करें तो सार्क में शुरू में सात सदस्य देश थे, लेकिन बाद में एक और आ गया था, जुड़ गया था, तो आठ हो गए थे। तो आपको ये याद रखना है सार्क के सदस्य देशों के नाम। तो भारत है, पाकिस्तान है, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव। ये तो सात वो देश हैं जो पहले से इसके सदस्य थे, लेकिन बाद में एक और देश शामिल हुआ अफगानिस्तान। तो इस तरीके से इसका आठवां सदस्य देश बन गया था अफगानिस्तान, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि ब्रिक्स, ब्रिक्स एक नया टॉपिक है जो आपको एनसीईआरटी में नहीं मिलेगा, ये आपके इसमें जुड़ गया है। तो देखिए पहले इसका नाम होता था ब्रिक, मैं आपको बताता हूँ, पहले इसका नाम होता था बी आर आई सी, ठीक है, ब्रिक। ब्राजील, बी से ब्राजील, आर से रसिया, आई से इंडिया, सी से चाइना, यानी ये चार देश इसमें होते थे, ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना। लेकिन बाद में इसमें एक एस जुड़ गया, एस एक और देश जुड़ गया, एस से मतलब है यहाँ पे साउथ अफ्रीका, ठीक है। यानी शुरू में ब्राजील था, रसिया था, इंडिया था, चाइना था। साउथ अफ्रीका स्टार्टिंग में नहीं था, वो बाद में जुड़ा था। तो इस तरीके से ब्रिक्स बन गया। तो ब्रिक्स की कंट्रीज के नाम पूछे, मान लो आपसे बोलें कि बताइए ब्रिक्स में कौन कौन से देश हैं, तो आपको नाम याद होना चाहिए, ठीक है, Brazil, Russia, India, China, South Africa. BRICS की स्थापना कब हुई? 2006 में रूस में हुई थी, इंपॉर्टेंट है। और ये जो एनसीईआरटी सॉरी सीबीएसई ने जो एक पीडीएफ डाली थी उसमें आपको ये मिल जाएगा क्वेश्चन। ब्रिक्स का ग्यारहवां सम्मेलन, ये आपके पेपर में आया हुआ था लास्ट ईयर। ब्रिक्स का जो ग्यारहवां सम्मेलन था वो कहाँ 2019 में कहाँ पे हुआ था? तो ये ब्राजील में हुआ था। ये पेपर में आया हुआ था, इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको इसको भी याद रखना है, क्या पता पेपर में पूछ लें, ये हो जाएगा, ठीक है। अगला देखो, ब्रिक्स जो संगठन है इसके उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है कि इसके जो सदस्य देश हैं इनके बीच में सहयोग बना रहे हैं, ठीक है, भाईचारा बना रहे हैं, सहयोग बना रहे हैं, आर्थिक लाभ जो हो उसका वितरण हो आपस में, प्रत्येक सदस्य राष्ट्र की आंतरिक नीतियों में कोई हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए, यानी अहस्तक्षेप की नीति। तो ये तीन इसके बड़े उद्देश्य हैं, ये तीनों पॉइंट आपको याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन, रूस जो है, एक रसिया नाम का टॉपिक आपके इसमें जुड़ा है तो उसी से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। रसिया जो है वो इतना ताकतवर क्यों है, क्या कारण है जो रूस इतना ताकतवर है? तो इसके पीछे कई सारे कारण हैं, ठीक है। तो देखते हैं, रूस जो है इसके पास बहुत सारे खनिज संसाधन है, इसके पास प्राकृतिक संसाधनों की भरमार है, गैस के बहुत ज़्यादा भंडार है यहाँ पे, इसलिए ये ताकतवर है, ठीक है। अगला, रूस जो है परमाणु शक्ति संपन्न देश है, यानी कि जब सुरक्षा परिषद के जो स्थायी सदस्य बनाए गए थे पांच, उस समय में बहुत कम देश थे जिनके पास में, केवल पांच ही देश थे जिनके पास में परमाणु शक्ति संपन्न देश थे, उसमें से एक रसिया है, यानी परमाणु हथियार संपन्न वाला देश है। रूस जो है सोवियत संघ का उत्तराधिकारी है, तो आप जानते ही हैं, क्योंकि जो यूएसएसआर था, सोवियत संघ था, इसका उत्तराधिकारी रसिया बना है। और इसकी जो यूएनएससी में जो सीट थी सिक्योरिटी काउंसिल में, सुरक्षा परिषद में, वो सीट भी रसिया को मिली है, वीटो पावर इसी की तो मिली है, तो ये भी आपको याद रखना है।
सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य भी है, ये भी एक अच्छा पॉइंट हो जाएगा क्योंकि इसके पास तो वीटो पावर भी है। फिर रूस के पास आधुनिक हथियार भी है, ठीक है, और टेक्नोलॉजी के मामले में रूस बहुत ज़्यादा आगे है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना, दुनिया भर को हथियार बेचता है, तो आप समझ सकते हैं कि इतना ताकतवर रूस क्यों है। आपके सामने है कि दक्षिण एशिया में शामिल देशों के नाम बताइए। तो दक्षिण एशिया, अगर आप एशिया में साउथ वाला हिस्सा देखोगे तो वहाँ पे दक्षिण एशिया में आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा। भारत मेन देश आ जाता है, ठीक है, फिर भारत के अगल बगल के जो देश हैं वो इसमें आ जाते हैं। अगर आप मैप में देखोगे तो आपको वहाँ पे पता लग जाएगा। तो इसमें ये देश आते हैं भारत, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश। अफगानिस्तान और म्यांमार को भी इसमें शामिल कर लिया जाता है। चीन भी आता है, लेकिन चीन जो है वो दक्षिण एशिया का अंग नहीं माना जाता है, तो इसलिए चीन को आपको यहाँ पे काट देना है, चीन नहीं आएगा, ठीक है। ये देश आते हैं मेन, ये सात देश जो हैं ये मेन देश हैं, यही आपके दक्षिण एशिया में माने जाते हैं। और अगला क्वेश्चन है कि दक्षिण एशिया के देशों में किस प्रकार की राजनीतिक प्रणाली है। तो देखिए दक्षिण एशिया के मेन सात देशों की अगर हम बात करें तो सभी में आपको अलग-अलग तरह की राजनीतिक प्रणाली देखने को मिल जाएगी। जैसे अगर मैं बात करूं भारत की और श्रीलंका की, तो यहाँ पे लोकतंत्र है। देखो भारत और श्रीलंका दोनों ही गुलाम थे ब्रिटेन के, और जब से भारत और श्रीलंका आज़ाद हुए, भारत आज़ाद हुआ था 1947 में और ये हुआ था 1948 में, ठीक है। जब से ये दोनों आज़ाद हुए तब से यहाँ पे क्या है, सफलतापूर्वक लोकतंत्र कायम है। यानी भारत और श्रीलंका में कैसी शासन व्यवस्था है, तो आप बोलोगे लोकतांत्रिक, ठीक है, राजनीतिक व्यवस्था है। अगला जो है आपका नेपाल। नेपाल में क्या था, देखिए नेपाल में आज के समय में लोकतंत्र है, लेकिन नेपाल में पहले राजतंत्र होता था, यानी राजा का शासन होता था, संवैधानिक राजतंत्र होता था। लेकिन आज के समय में क्या है, लोकतंत्र, यानी ये राजतंत्र से लोकतंत्र की तरफ गया है, ठीक है। पाकिस्तान और बांग्लादेश की बात करें तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे सैनिक शासन भी रहा है और लोकतांत्रिक शासन भी। तो यहाँ पे पाकिस्तान में तो खासकर ऐसा होता है कि कभी सेना की सरकार आती है, कभी लोकतंत्र हो जाता है, और लोकतंत्र तो यहाँ पे केवल नाम का लोकतंत्र है, जो मेन जो शासन है ना वो सेना ही चला रही है, ठीक है। तो ये अब आपको ध्यान रखनी है। भूटान की बात करें तो भूटान जो एक छोटा सा देश है, यहाँ पे राजतंत्र है, आज भी राजतंत्र है, लेकिन यहाँ पे भी बहुदलीय लोकतंत्र की स्थापना के लिए काम किया जा रहा है, कदम उठाए जा रहे हैं। तो ये आपको याद रखना है कि भूटान जो है आज भी राजतंत्र है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे ये कदम उठाए जा रहे हैं। तो इस तरीके से आपको ये पॉइंट याद रखने हैं। इसके बाद है अगला मालदीव। मालदीव जो है ये 1968 तक देखें तो ये एक सल्तनत हुआ करता था, लेकिन बाद में ये गणतंत्र यहाँ पे मतलब इसे एक गणतंत्र बना दिया गया और यहाँ पे जो शासन की व्यवस्था है वो है अध्यक्षात्मक प्रणाली, इसको अपनाया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट है। अब देखो पेपर में यहाँ पे तो मैंने आपको एक ही क्वेश्चन में सारे देश बता दिए, पर हो सकता है पेपर में ऐसे ना आए। पेपर में आपसे शॉर्ट में पूछ लेंगे कि बताइए पाकिस्तान में किस प्रकार की शासन व्यवस्था है, तो आप बोलोगे लोकतांत्रिक और सैनिक दोनों तरह की शासन व्यवस्था रहती है। या पूछ लेंगे बताइए नेपाल में किस प्रकार की शासन व्यवस्था है, तो आप क्या बोलोगे लोकतंत्र। पहले वहां पे क्या था, राजतंत्र था, लेकिन अब क्या है, लोकतंत्र है, ठीक है। भारत में कैसी शासन व्यवस्था है ये पूछ लें तो आप बोलोगे लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था है। तो इस तरीके से आपको लिखना है, एक मतलब आपसे शॉर्ट में पूछा जा सकता है, ठीक है, सारे देशों के एक साथ नहीं पूछेंगे पेपर में, तो ये भी आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है कि दक्षिण एशिया के देशों की मुख्य समस्या क्या है। अब दक्षिण एशिया में ये जो देश हैं यहाँ पे कई तरह की समस्या हैं। तो जैसे कि मैं बताऊं आपको, ये जो दक्षिण एशिया का क्षेत्र है ये संघर्षों वाला क्षेत्र है, यानी कि यहाँ पे कहीं ना कहीं विवाद रहते हैं इन देशों के बीच में। फिर क्या है, इन देशों के बीच में सीमा विवाद है। सेकंड पॉइंट याद रखो, सीमा विवाद है दक्षिण एशिया के देशों के बीच में। फिर क्या है, दक्षिण एशिया के देशों के बीच में नदी जल बंटवारे को लेकर विवाद है, भारत और बांग्लादेश के बीच में, भारत पाकिस्तान के बीच में, ठीक है, इस तरीके के विवाद आपको देखने को मिलते हैं। फिर दक्षिण एशिया के कुछ देशों में जातीय संघर्ष है, स्पेशली अगर हम बात करें तो श्रीलंका में, ठीक है, आगे हम पढ़ेंगे विस्तार से समझेंगे, श्रीलंका वाले कई क्वेश्चन रखे हुए मैंने, तो श्रीलंका में जातीय संघर्ष है। और दक्षिण एशिया एक संवेदनशील इलाका माना जाता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे भारत और पाकिस्तान जैसे देश जो है, इन दोनों ही देशों देशों ने क्या करे हैं, परमाणु हथियार प्राप्त कर रखे हैं, यानी इन दोनों देशों के पास परमाणु हथियार हैं। तो और इसको लेकर जो विश्व है वो आशंकित भी रहता है, तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये याद रखने पॉइंट। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन ये है, और ये देखिए पेपर में ये कम से कम भी कम से कम भी पाँच से सात बार रिपीट हो रखा है। पिछले अगर आप 10-12 साल के पेपर देखोगे तो ये क्वेश्चन इस चैप्टर से सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, तो इसको बिल्कुल ध्यान से देखो। क्वेश्चन है कि पाकिस्तान में लोकतंत्र के स्थायी ना रह पाने के पीछे क्या कारण है। क्वेश्चन की लैंग्वेज घुमाएंगे, किसी भी तरीके से पूछ सकते हैं कि बताइए पाकिस्तान में लोकतंत्र स्थापित क्यों नहीं हो पाया, या पाकिस्तान में सैनिक शासन को ज़्यादा महत्व क्यों दिया जाता है, कई किसी भी लैंग्वेज में पूछा जा सकता है। तो समझिए इसे। देखिए पाकिस्तान जो है यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सेना का और यहाँ जो धर्मगुरु है इनका और जो यहाँ पे ताकतवर जो भूस्वामी है इनका बहुत ज़्यादा दबदबा है। ये भी एक कारण है जिसके कारण यहाँ पे कहीं ना कहीं लोकतंत्र स्थापित नहीं हो पाया, ठीक है, ये हो जाएगा पहला पॉइंट। दूसरा क्या है कि भारत के साथ पाकिस्तान के हमेशा संबंध कैसे रहते हैं, तनावपूर्ण रहते हैं। इसके कारण भी पाकिस्तान में सेना समर्थक समूह जो है वो ज़्यादा शक्तिशाली हैं, तो ये सेकंड पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। थर्ड पॉइंट देखिए, यहाँ के राजनीतिक दल जो है वो भ्रष्ट है, लोगों को उन पे ज़्यादा विश्वास ही नहीं है क्योंकि सारे एक जैसे हैं यहाँ पे, ठीक है, तो ये एक पॉइंट अच्छा बन जाता है इसके लिए। फोर्थ पॉइंट देखिए कि पाकिस्तान में लोकतांत्रिक शासन को चलाने के लिए कोई अंतर्राष्ट्रीय समर्थन भी ज़्यादा प्राप्त इनको नहीं हुआ। अमेरिका और पश्चिमी देशों की अगर हम बात करें तो इन्होंने अपने स्वार्थ के लिए यहाँ पे सैनिक शासन को बढ़ावा दिया है अपने टाइम पे, ठीक है। तो ये सब कारण ऐसे बन जाते हैं जिसके कारण पाकिस्तान में लोकतंत्र स्थापित ही नहीं हो पा रहे हैं सही तरीके से। अब आप सोचोगे कि कई बार आप देखते हो यहाँ पे लोकतांत्रिक सरकार रहती है, चुनाव के जरिए आती है, लेकिन लोकतंत्र केवल नाम का है, जो रियल में जो सत्ता होती है वो यहाँ पे सेना के हाथ ही होती है, ठीक है। सेना महत्वपूर्ण है यहाँ पे बहुत ज़्यादा, तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी काफ़ी आपसे पूछा जाता है। प्रश्न आपके सामने ये है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में विवाद के कुछ मुख्य कारण बताइए। तो कई सारे कारण हैं, इसमें से एक कारण है कश्मीर विवाद।
ठीक है, भारत और पाकिस्तान के बीच में कश्मीर को लेकर हमेशा से संघर्ष रहा है। कश्मीर जो है आप देखोगे मैप में तो कुछ इस तरीके से दिखेगा, जम्मू कश्मीर, और इधर पाकिस्तान वाला हिस्सा है। तो उनका क्या कहना है कि कश्मीर का, कश्मीर पे वो अपना हक जताते हैं पाकिस्तान वाले, ठीक है, कहते हैं कि कश्मीर जो है उनका और ये भारत का अंग है, तो इसको लेकर क्या है इनके बीच में विवाद है। और ऐसे में क्या हुआ था कि इनके बीच में एक युद्ध भी हुआ था जिसमें कि पाकिस्तान का कुछ हिस्सा, सॉरी कश्मीर का कुछ हिस्सा पाकिस्तान वाले हिस्से में चला गया था, जो कि जिसको पीओके कहा जाता है, ठीक है, पाक अधिकृत कश्मीर। तो ये हमेशा से विवाद का मुद्दा रहा है और एक चीज़ ये भी है कि आज तक ये सॉल्व नहीं हुआ है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है पेपर में। अगला पॉइंट देखिए, नदी जल विवाद। भारत और पाकिस्तान के बीच में देखें तो एक जल समझौता हुआ था ये, ठीक है, सिंधु नदी में एक समझौता हुआ था जिसको सिंधु नदी जल बंटवारा समझौता इस तरीके से कहा जाता है, ठीक है। तो ये जो समझौता हुआ था ये 1960 में हुआ था और वर्ल्ड बैंक जो है उसने इसमें सहायता की थी, हेल्प की थी, उसका मीडिएटर बना था वो, ठीक है। तो ये सिंधु नदी जल संधि हो तो गई, ठीक चल भी रही है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कुछ विषय पे अभी भी विवाद रहता है। तो एक पॉइंट ये हो जाएगा, नदी जल को लेकर विवाद। अगला है आतंकवाद। आपको पता है पाकिस्तान की तरफ से आतंकवाद को कितना आ, कितना वहाँ पे फल फूल रहा है और उसका असर आपको जम्मू कश्मीर में दिखता ही होगा कि वहाँ पे कई बार आतंकवादी मारे गए, आप न्यूज़ में सुनते होंगे, और कई बार पाकिस्तान की तरफ से आतंकवाद को खुला समर्थन मिलता है। तो ये भारत और पाकिस्तान के बीच में विवाद का एक कारण बन जाता है। देखिए, आतंकवाद जो है वो भारत और पाकिस्तान के बीच में विवाद का एक कारण है, क्योंकि पाकिस्तान की तरफ से भारत विरोधी जो गतिविधि है उसको बढ़ावा दिया जाता है। वो क्या करते हैं, आतंकवादियों को ट्रेनिंग यानी प्रशिक्षण देते हैं, उनको पैसा देते हैं और उनको हथियार उपलब्ध कराते हैं, और फिर वो भारत में आके क्या करते हैं, हमले वगैरह करते हैं। तो ये चीज़ें चलती रहती है, तो ये आतंकवाद एक कारण हो जाएगा। फिर क्या है, भारत विरोधी गतिविधि, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी ध्यान रखिए। क्या है कि पाकिस्तान की एक खुफिया एजेंसी है जिसका नाम है आईएसआई। आईएसआई जो है ये बांग्लादेश और नेपाल के गुप्त ठिकानों से पूर्वोत्तर भारत में, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट भारत की तरफ अगर हम बात करें तो वहाँ पे भारत विरोधी अभियानों में संलग्न होने पर विवाद है कि वो क्या करते हैं, उसको बढ़ावा देते हैं भारत को नुकसान पहुंचाने के लिए। तो ये पॉइंट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, सरक्रिक की सीमा रेखा विवाद। आप देखोगे जब मैप में आप देखते हो, मैं आपको यहाँ पे मैप बनाने की कोशिश करता हूँ, जो इधर जो गुजरात वाला हिस्सा आपको दिखता है, गुजरात वाला, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक जगह पे आपको सरक्रिक रेखा दिखेगी, ठीक है, सरक्रिक बोलते हैं उसको। तो क्या है कि गुजरात राज्य में कच्छ नामक एक स्थान है, कच्छ, कच्छ में एक रण नाम की जगह है, वहां पे क्या है, सरक्रिक सीमा रेखा है, उसको लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच में विवाद है, ठीक है, क्योंकि वहां पे कुछ संसाधन वगैरह है और वहां पे जिसका वर्चस्व रहेगा वो संसाधन उसके रहेंगे, तो इसलिए पाकिस्तान का उस पर अधिकार जताया जाता है पाकिस्तान की तरफ से कि ये उसका है, ठीक है। तो यहाँ पे विवाद हो जाता है, जबकि वो भारतीय सीमा में आता है सब कुछ, तो ये इंपॉर्टेंट है।
अगला देखिए सियाचिन ग्लेशियर को लेकर विवाद। भारत और पाकिस्तान के बीच में जो सियाचिन ग्लेशियर है इसको लेकर भी विवाद है। यहाँ पे नियंत्रण को लेकर, हथियारों की होड़ को लेकर हमेशा तनातनी रहती है, तो एक पॉइंट यही बन जाता है। तो ये चार पाँच छः पॉइंट बनते हैं। पेपर में चार नंबर में अगर पूछा जाता है तो चार ही पॉइंट लिखने हैं, ठीक है, ज़्यादा पॉइंट नहीं लिखना आपको। तो आप इसे याद कर सकते हैं, कोई भी चार पॉइंट यहाँ से लिख सकते हैं। क्वेश्चन ये आ सकता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में अभी तक कितने युद्ध हुए हैं? तो अभी तक टोटल चार ही युद्ध हुए हैं। कब कब हुए हैं? तो एक पहला युद्ध तो उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में ही हो गया था, आज़ादी के तुरंत बाद। तो इसमें क्या था, कश्मीर मुद्दा यहाँ पे भी अनसुलझा रह गया था, और यहीं पे कश्मीर में जो पीओके वाला हिस्सा है, वो कश ये वाला जो हिस्सा है ना पीओके वाला, वो इसी लड़ाई में, इसी युद्ध में पाकिस्तान को चला गया था। इसके बाद है सेकंड, जो कि 1965 में हुआ था। उस समय में लाल बहादुर शास्त्री थे, पाकिस्तान की तरफ से आक्रमण हुआ था, ठीक है। और तीसरा युद्ध जो है 1971 वाला, आपको पता है बांग्लादेश संकट। यहाँ पे क्या था, जो पूर्वी पाकिस्तान था इसको एक अलग देश बांग्लादेश बना दिया गया था इस युद्ध के समय। तो ये भी आपको पता होगा अपने चैप्टर में, मैंने चैप्टर में डिटेल में आपको पढ़ाया हुआ है, आप वहाँ देख सकते हैं। चौथा युद्ध जो था ये कारगिल युद्ध कहा जाता है, जो 1999 में हुआ था, निन्यानवे में। तो ये इंपॉर्टेंट है। तो ये चारों युद्ध आपको याद रखने हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछे जाते हैं, शॉर्ट में भी आपसे पूछ सकते हैं इस क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन है कि भारत और पाकिस्तान ने अपना परमाणु परीक्षण कब किया था? ये शायद मुझे लग रहा है ये आपके सैंपल पेपर में आई थिंक मैंने देखा ये क्वेश्चन, ये पूछा हुआ था एक बार, तो इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। देखिए 1990 के दशक में दोनों देशों ने परमाणु परीक्षण किया। भारत ने उन्नीस में पोखरण में परमाणु परीक्षण किया था। पोखरण जो है राजस्थान में है, ठीक है, यह याद रखना आपको। और परमाणु परीक्षण किया था भारत ने 1998 में। उसके कुछ समय के बाद ही पाकिस्तान ने भी अपना परमाणु परीक्षण कर दिया चगाई की पहाड़ियों में। ये पेपर में क्वेश्चन, आपके सैंपल पेपर में ये क्वेश्चन था कि पाकिस्तान ने 1998 में जो परमाणु परीक्षण हुआ था इनका, वो कहाँ पे हुआ था? तो ये चगाई की पहाड़ी इंपॉर्टेंट था, ये आया हुआ था क्वेश्चन में, ठीक है। और एक चीज़ देखिए, ये जो 1998 में पोखरण में जो भारत का परमाणु परीक्षण हो रहा है, ये भारत का दूसरा परमाणु परीक्षण था, सेकंड, ये भी आपको याद रखना है। अगर पेपर में ऐसे पूछ लें कि बताइए भारत का पहला परमाणु परीक्षण कब हुआ था, तब आपको याद रखना है वो हुआ था मई 1974 में, ठीक है। मई 1974 में भारत ने पहला परमाणु परीक्षण किया था और 1998 में दूसरा किया था। तो ये दोनों बातें आपको बिल्कुल याद होनी चाहिए। पेपर में जो पूछे आपको वही लिखना है, ऐसा ना हो कि आप कंफ्यूज होकर गलत लिखो, तो इसे बिल्कुल याद कर लो, नोट डाउन कर सकते हो, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सिंधु नदी जल समझौता कब और किसकी सहायता से हुआ था? आई थिंक ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, अभी हमने पढ़ा था इसे। चलिए देखते हैं। भारत और पाकिस्तान के बीच में हुआ था, हम सभी जानते हैं। 1960 में हुआ था, ये भी हम अभी पढ़ चुके हैं। और किसकी सहायता से हुआ था? विश्व बैंक की सहायता से हुआ था, ठीक है, विश्व बैंक मीडिएटर था, ये भी हम जानते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ नहीं है कि इस समझौते में भारत की तरफ से कौन से प्रधानमंत्री या नेता थे उस टाइम पे, तो भारत की तरफ से नेहरू, ठीक है। और अगर पाकिस्तान से पूछे तो उधर से कौन थे? उधर से अयूब खान। इन दोनों ने हस्ताक्षर किए थे और तब ये समझौता हुआ था। इंपॉर्टेंट है, ये पूरे के पूरे पॉइंट आपको याद रखने हैं।
अगला प्रश्न है कि भारत पाकिस्तान के बीच में ताशकंद समझौता कब हुआ था और शिमला समझौता कब कब हुआ था, तो ये याद रखना। देखिए ताशकंद समझौता हुआ था 1966 में। याद रखने का तरीका क्या है, आपको पता है कि 1965 में भारत और पाकिस्तान के बीच में एक युद्ध हुआ था। उसके एक साल बाद 96 में, ठीक है, 1966 में आ, ये हो गया ताशकंद समझौता। इस तरीके से आपको याद रखना है। इसमें क्या था, लाल बहादुर शास्त्री जो थे इनकी मौत हो गई थी ताशकंद में और आज तक नहीं कारण पता लग पाया कि मौत का कारण क्या था। तो ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है, दो तीन पॉइंट यहाँ से बनते हैं, आपको ये बिल्कुल याद रखना है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में शिमला समझौता कब हुआ था, तो ये 1972 में हुआ था। इसको कैसे याद रखेंगे कि 1971 में भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ था, जिसमें एक पूर्वी पाकिस्तान को स्वतंत्र देश बना दिया गया था, जिसे बांग्लादेश कहा जाता है, बांग्लादेश कहा जाता है, ठीक है। ठीक इसके एक साल बाद ऐसे याद रखो कि उसके एक साल के बाद एक समझौता हुआ था जिसको शिमला समझौता कहते हैं। इसमें इंदिरा गांधी थी भारत की तरफ से, और पाकिस्तान की तरफ से कौन थे आप मुझे कमेंट में बताएंगे। भारत की तरफ से इंदिरा गांधी थी इस वाले शिमला समझौता में, पाकिस्तान की तरफ से कौन थे। अगर आपने चैप्टर की वीडियो देखी है तो वहां पे मैंने लिखवाया हुआ है, आप चैप्टर की वीडियो में देख सकते हैं, ठीक है, वहां मैंने बता रखा है, आप मुझे कमेंट में बताइए। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि श्रीलंका के जातीय संघर्ष के बारे में बताइए। देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसको बिल्कुल आपको याद रखना है, बिल्कुल, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो श्रीलंका जो है, श्रीलंका आप देखोगे जब दक्षिण भारत की तरफ देखोगे, मैं यहाँ पे मैप बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, ध्यान से देखो, तो इस तरीके से आपको एक छोटा सा देश दिखता है जो कि श्रीलंका है। तो श्रीलंका का ये 1948 में आज़ाद हुआ था और इसका जो पुराना नाम है श्रीलंका का वो सिलोन था, इसको सिलोन बोलते थे पहले। तो श्रीलंका में क्या है कि बहुसंख्यक लोग जो हैं, जो वहाँ के निवासी हैं, वो क्या है, उनको सिंगली बोला जाता है, यानी वो सिंगली लोग हैं। और वहाँ पे भारत से कुछ तमिल लोग जाके बस गए हैं, तमिल समुदाय, ठीक है। तो जो भारत से तमिल वहाँ पे जाके बसे हुए हैं, तो ये सिंगली लोग क्या करते हैं, उनका विरोध करते हैं, क्योंकि ये वहाँ के बहुसंख्यक हैं, वहाँ के निवासी हैं और ये भारत से आके बसे हुए हैं वहाँ पे, तो इनके बीच में क्या है, संघर्ष, इसलिए इसको जातीय संघर्ष कहा जाता है और ये पेपर में पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है, याद रखें। आगे देखिए क्या है, श्रीलंका के बहुसंख्यक समुदाय जो सिंगली लोग हैं वो भारत से आकर बसे तमिल लोगों के खिलाफ आवाज उठाते हैं, कहते हैं कि इनको जरा भी रियायत नहीं बरती जानी चाहिए इनके साथ, ठीक है। जो सिंगली राष्ट्रवादी है उनका कहना है कि श्रीलंका में जो बाहर से तमिल आके बसे हुए हैं इनको जरा भी छूट नहीं मिलनी चाहिए, जरा भी रियायत नहीं मिलनी चाहिए। ये श्रीलंका जो है वो सिंगली लोगों का है और इनको, ठीक है, इस तरीके से मतलब इनके बीच में ही विवाद रहता है। आगे देखिए क्या है, तमिलों के साथ क्या होता है, वहां पे उपेक्षा होती है, उपेक्षा भरा बर्ताव उनके साथ होता है। तो ऐसे में क्या है, तमिल लोग जो है वो निराश रहते हैं। तो तमिलों का एक उग्र संगठन है, याद रखो उग्र संगठन। तो ये उग्र संगठन जो है इसका नाम क्या है, ये आपके पेपर में आता है। तो ये जो संगठन है ये इसका नाम है तमिल, आ, ठीक है, इसका नाम है लिबरे, यहाँ पे मैं मार्क कर देता हूँ अलग से, liberation tiger of Tamil Eelam. ठीक है, liberation tiger of Tamil Eelam, जिसको शॉर्ट में हम लिट्टे कह सकते हैं। तो ये तमिलों का संगठन है और इस संगठन का श्रीलंका की जो सेना है उसके साथ संघर्ष चल रहा है, यानी श्रीलंका के सेना जो है उसके साथ इनका संघर्ष चलता है, तमिल वाले जो लोग हैं इनके संगठन का। और इसमें तमिलों के लिए अलग से देश बनाने की मांग करते हैं ये, और इसका सिंगली लोग जो है वहाँ पे विरोध करते हैं। तो ये पूरी कहानी इस तरीके से है, यानी कि श्रीलंका एक देश है, वहाँ पे सिंगली लोग रहते हैं जो संख्या में ज़्यादा हैं, वो वहाँ के निवासी हैं। भारत के कुछ तमिल लोग जो थे वहाँ पे जाके बस गए। अब सिंगली लोगों में तमिल लोगों के बीच में, इन दोनों के बीच में विवाद है। सिंगली लोग कहते हैं कि श्रीलंका जो है वो सिंगलियों का है, ठीक है, तमिलों को यहाँ पे नहीं रहना चाहिए, या फिर उनसे इनका विवाद है। सिंह और जो तमिल लोग हैं वो क्या कहते हैं कि जिस जगह पे इनकी संख्या ज़्यादा है वो कहते हैं कि यहाँ पे एक अलग देश बना देना चाहिए। तो इस चीज़ को लेकर क्या हो जाता है, इनके बीच में विवाद है और ये संघर्ष चलता रहता है। और इनका एक संगठन है जो कि लिट्टे कहलाता है। तो ये शॉर्ट में आपको समझा दिया पूरा। आगे चलते हैं। श्रीलंका में जातीय संघर्ष के बाद भी आर्थिक क्षेत्र को देखें या फिर मतलब वहाँ पे उन्नति देखें तो बहुत ज़्यादा हो रखी है, यानी कि इतना जातीय संघर्ष हुआ, गृह युद्ध हुआ वहाँ पे, लेकिन फिर भी श्रीलंका बहुत मतलब बहुत ज़्यादा तरक्की कर गया। तो यही आपको यहाँ पे स्पष्ट करना, बताना है, ठीक है। तो देखिए, श्रीलंका में बहुसंख्यक सिंगली समुदाय और अल्पसंख्यक तमिल समुदायों में जातीय संघर्ष है, अभी जस्ट हमने पढ़ा था, लेकिन इसके बावजूद भी वहाँ पे आर्थिक विकास देखें तो बहुत ज़्यादा हुआ है, ठीक है। ये आपके लिए समझना है कैसे हुआ। तो देखिए, जनसंख्या की, श्रीलंका ने क्या किया, जो उनकी जो जनसंख्या है उसकी जो वृद्धि दर है उस पर इन्होंने नियंत्रण कर लिया, यानी जनसंख्या तेजी से यहाँ पे नहीं बढ़ रही, इन्होंने उस पर रोक लगा दिया, नियंत्रण कर लिया, आप ऐसे कह सकते हो। सेकंड देखिए, दक्षिण एशिया में अपनी अर्थव्यवस्था का सबसे पहले उदारीकरण जो था वो श्रीलंका ने किया था, ठीक है। अपनी अर्थव्यवस्था को उदारीकरण किया, व्यापार को बढ़ावा दिया, ये सारी चीजें श्रीलंका ने किया था। श्रीलंका का सकल घरेलू उत्पाद की बात करें तो वो दक्षिण एशिया में सबसे ज़्यादा है, जबकि श्रीलंका एक बहुत छोटा सा देश है, भारत के मुकाबले तो बहुत ही छोटा है। और संघर्ष के बावजूद श्रीलंका में लोकतांत्रिक राज व्यवस्था कायम है, ये भी सबसे बड़ी बात है कि इतना संघर्ष होने के बाद भी यहाँ पे सफलतापूर्वक लोकतंत्र कायम है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट आपको बिल्कुल याद रखने हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में बहुत पूछे जाते हैं। देखिए क्वेश्चन इससे बाहर नहीं आएंगे, यही क्वेश्चन आएंगे, तो आपको याद रखना है। थोड़ी बहुत लैंग्वेज घुमा सकते हैं लेकिन क्वेश्चन बाहर नहीं आएंगे। एक क्वेश्चन है, ये काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखोगे तो आपको ये कई बार रिपीट मिलेगा, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन भी इसको कह सकते हो आप, कि भारत और बांग्लादेश के बीच में ऐसे मुद्दे आपको बताने हैं जिन पे सहमति बन गई हो, और ऐसे मुद्दे बताने हैं जिसको लेकर विवाद चलता हो, ठीक है, यानी सहमति के मुद्दे भी बताने और विवाद के मुद्दे भी बताने हैं। तो देखिए भारत और श्रीलंका के बीच में, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ऐसे मुद्दों पे जिस पे सहमति है, ठीक है।
यानी कि जिसमें सहयोग की बात है, और दूसरा ऐसा जिसमें संघर्ष है, यानी कि जिसमें असहमति है। तो हो सकता है पेपर में सहमति असहमति की जगह सहयोग या संघर्ष ऐसे शब्द लिखे मिले, तो भी आपको ध्यान रखना है। तो देखिए आपदा प्रबंधन का मुद्दा जो है इस पे सहमति बनी हुई है, ठीक है। आपदा प्रबंधन के मुद्दे पे भारत और बांग्लादेश जो है, बांग्लादेश जो है, ये दोनों साथ हैं। पर्यावरण का मुद्दा जो है इस पे भी दोनों ने सहमति जताई है, एक साथ है। और लुक ईस्ट और एक्ट ईस्ट की जो नीति है इस, इसके तहत भी है। अब लुक ईस्ट और एक्ट ईस्ट की नीति क्या है ये भी समझिए। देखिए क्या है कि इसके तहत बांग्लादेश म्यांमार के रास्ते होते हुए जो दक्षिण पूर्व एशिया है, जो हमने चैप्टर फोर में पढ़ा था ना आसियान के बारे में, जिसमें फिलीपींस, सिंगापुर, थाईलैंड, ठीक है, हमने ये देश पढ़े थे, म्यांमार वगैरह। तो इन देशों का जो संगठन है आसियान, उन देशों से यानी आसियान देशों से व्यापार करना, उनकी तरफ चलना, ये जो नीति है इसको लुक ईस्ट कहा जाता है। और एक्ट ईस्ट अब बाद में आई एक नीति है, ठीक है। और व्यापार का मुद्दा, कुछ ऐसे मुद्दे हैं जिसपे सहमति बन गई है। तो ये सहमति वाले पॉइंट जो है, अगर सहमति पूछे तो सहमति बता देनी है। असहमति वाले पॉइंट जिसपे विवाद चलता है, तो देखिए गंगा ब्रह्मपुत्र नदी का जो जल बंटवारा है, पानी का बंटवारा है, उसको लेकर विवाद चलता है, ये आपको याद रखना है। भारत में क्या है, भारत में लाखों की संख्या में अवैध रूप से बांग्लादेश के जो लोग हैं, ठीक है, बांग्लादेशी आके बसे हुए हैं असम साइड में, बांग, बंगाल साइड में, ठीक है, यहाँ तक कि दिल्ली वगैरह में भी बहुत सारे अवैध रूप से देखा जाए तो बांग्लादेशी आके बस गए हैं। भारत जब इसकी बात करता है तो वो इसका खंडन करते हैं, वो नहीं मानते इस बात को, तो इस बात को लेकर विवाद है। फिर भारत विरोधी कट्टरपंथी इस्लामी जमात का समर्थन। अब देखिए क्या है कि बांग्लादेश जो है वो एक इस्लामी देश है, वहाँ पे मुस्लिम संख्या ज़्यादा है और वहाँ पे क्या होता है कट्टरपंथी लोग भी बहुत ज़्यादा है। तो वो जो संगठन है उसका क्या करता है, ये बांग्लादेश जो है उसको उसके खिलाफ नहीं जाता है, ठीक है। तो ये एक विवाद का मुद्दा बन जाता है। आप देखते होंगे न्यूज़ वगैरह में वहाँ पे जो हिंदू रहते हैं वो कम संख्या में रहते हैं, वहाँ पे अभी मंदिर वगैरह तोड़े जाते हैं, ऐसे न्यूज़ आप सुनते रहो, आप कभी भी देखोगे तो इस तरीके की चीज़ें वहाँ पे बहुत ज़्यादा होती हैं। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। एक है कि भारत को प्राकृतिक गैस का निर्यात ना करने का फैसला, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिस पे विवाद हो जाता है, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे पॉइंट है जिस पे क्या है असहमति है, और ये कुछ ऐसे पॉइंट है जिस पे सहमति है। तो ये आपको क्या करने हैं, सारे पॉइंट जो है इंपॉर्टेंट है, याद रखने हैं और पेपर में पूछे जाते हैं, तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। और टेलीग्राम ग्रुप आप जरूर ज्वाइन करो, अभी वीडियो खत्म नहीं हुई है, अभी आगे बहुत सारे क्वेश्चन है, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप के लिए आपको class twelve E S P new group search करना है टेलीग्राम पे, इक्कीस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट है, वहाँ पे आपको टेलीग्राम में जुड़ जाना है, आपको वहाँ पे सारे चैप्टर की वीडियो के लिंक जो है वहाँ पे मिल जाया करेंगे।
बात करते हैं अगले क्वेश्चन की कि नेपाल में किस प्रकार लोकतंत्र बहाल हुआ, या फिर अथवा करके दे रखा है कि नेपाल में किस प्रकार राजतंत्र से लोकतंत्र बहाल हुआ, यानी पहले राजतंत्र था, कैसे राजतंत्र को छोड़ के लोकतंत्र की तरफ गए, पूरी स्टोरी आपको यहाँ पे पूछी हुई है। अब देखिए ये जो कहानी है राजतंत्र की ये काफ़ी बड़ी है, तो मैं बिल्कुल विस्तार से समझाऊंगा, आपको ध्यान से देखना है और समझना है। देखिए नेपाल जो है, अगर हम इसकी बात करें तो ये अतीत में देखें तो ये एक हिंदू देश है, ठीक है, हिंदू राज्य था। आधुनिक काल में देखें तो यहाँ पे बहुत समय तक राजतंत्र रहा है, यानी राजा का शासन रहा है, ठीक है। और यहाँ पे जो कुछ राजनीतिक पार्टियां हैं और यहाँ की जो आम जनता है वो राजा से डिमांड करती थी कि एक अच्छा शासन दिया जाए, लेकिन जो राजा था उसने अपनी सेना के दम पर पूरे शासन को अपने नियंत्रण में ले रखा था, ठीक है, जनता की बात को नहीं सुन रहा था, अपने नियंत्रण में ले रखा था। फिर क्या हुआ, यहाँ पे एक बहुत बड़ा यानी एक मजबूत लोकतंत्र समर्थक आंदोलन हुआ। अब जब ये लोकतंत्र के समर्थन में लोग सड़कों पे आए, आंदोलन हुए, तो इस कारण 1990 में राजा ने क्या करा, लोकतांत्रिक संविधान की जो बात चल रही थी ना, वो मांग मा, ठीक है, मांग स्वीकार कर ली। इसने कहा ठीक है तुम्हें लोकतांत्रिक संविधान चाहिए, हम दे देंगे, ठीक है, स्वीकार हो गया। आगे विवाद खत्म नहीं हुआ, आगे और देखिए लोकतांत्रिक सरकारों के समक्ष कई समस्याएं आई। यहाँ पे जो लोकतांत्रिक सरकारें सही तरीके से चल नहीं पा रही थी, समस्या बहुत तरह की थी। आगे विवाद बढ़ता गया, देखिए कैसे हुआ। 1990 के दशक में देश के कई भागों में माओवादी एक ग्रुप है यहाँ पे, ठीक है, ये इन लोगों का ग्रुप जो था ये मजबूत हो गया और माओवादी जो थे यहाँ पे अपने जड़े जमा चुके थे और इनका राजा से संघर्ष चलता रहता था। तो ये देखिए राजा की सेना से माओवादियों का खुला संघर्ष चला, एक तरफ राजा के सैनिक, दूसरी तरफ माओवादी, इनके बीच में लड़ाई हुई, कई मारे गए और ये चलता रहा। कुछ समय तक राजा की सेना और लोकतंत्र समर्थक लोग और माओवादी, इन तीनों के बीच में संघर्ष चल, चलता रहा। एक तरफ राजा के सैनिक थे, एक तरफ लोकतंत्र समर्थक थे, एक तरफ माओवादी थे, इनके बीच में चल रहा था संघर्ष और ये काफी लंबे समय तक यहाँ पे चलता रहा त्रिकोणीय संघर्ष, ठीक है। 2002 में क्या हुआ, राजा ने संसद को भंग कर दिया और सरकार को गिरा दिया। अब जो थोड़ा बहुत यहाँ पे लोकतंत्र था ना वो भी खत्म हो गया, क्योंकि अब संसद को गिरा दिया गया है, सब कुछ खत्म, लोकतंत्र भी यहाँ बिल्कुल खत्म। और फिर 2006 में क्या हुआ, यहाँ पे एक बहुत बड़ा आंदोलन हुआ, यहाँ पे मतलब बहुत बड़ा आंदोलन हुआ पूरे नेपाल में, सारे लोग जो थे वो सड़कों पे आ गए थे, देशव्यापी लोकतंत्र के समर्थन में आंदोलन हुआ था। इसके बाद राजा ज्ञानेंद्र जो थे उन्होंने संसद को बहाल कर दिया कि ठीक है भाई हम संसद बहाल कर देंगे, क्योंकि दबाव में आ चुके थे ये। ये प्रदर्शन जो था इसमें सात दलों यानी सेवन पार्टी अलायंस, सात दलों का, सात पार्टियां जो थी उन्होंने एक गठबंधन कर लिया था। सात पार्टियां जो थी यहाँ पे उन्होंने मिलके क्या करा, एक गठबंधन किया। माओवादी लोग थे, इन्होंने भी गठबंधन कर लिया, और जो सामाजिक कार्यकर्ता थे ये सारे आपस में मिल गए और तभी जाके एक बहुत बड़ा संघर्ष हुआ था। माओवादी समूह ने सशस्त्र संघर्ष की राह छोड़ दी। अब जब सब कुछ वहां पे बात मान ली गई कि ठीक है संसद को बहाल कर देंगे, लोकतंत्र चाहिए ठीक है लोकतंत्र दे देंगे, संविधान चाहिए ठीक है संविधान दे देंगे, जब सारी बातें मान ली गई तो जो माओवादी लोग थे यहाँ के, इन्होंने भी क्या करा, हिंसा का रास्ता जो था वो छोड़ दिया, यानी अब ये भी शांतिपूर्वक वहाँ पे रहने लगे। 2008 में नेपाल में राजतंत्र खत्म कर दिया गया, ठीक है, और यहाँ पे क्या आ गया था, लोकतंत्र आ गया था, याद रखें। और यहाँ पे लोकतांत्रिक गणराज्य बन गया था नेपाल। और 2015 में नेपाल ने नया संविधान अपनाया और फिर जब से अभी तक यहाँ पे क्या है, लोकतांत्रिक व्यवस्था चल रही है। तो कैसे ये राजतंत्र से लोकतंत्र बना, एक पूरी कहानी थी, पूरी स्टोरी थी। I hope आपको ये समझ में आई होगी। तो वीडियो को ध्यान से देखें और समझते जाएं। आगे देखिए, एक क्वेश्चन है कि ये पेपर में आया होता है आई थिंक क्वेश्चन कि भारत का किस देश से समझौता है जिसके तहत दोनों देश के लोग एक दूसरे के देश में वीजा और पासपोर्ट के बिना आ जा सकते हैं। तो भारत और नेपाल के बीच में एक समझौता है, ठीक है, भारत और नेपाल के बीच में एक समझौता है। इसके तहत भारत के लोग नेपाल में और नेपाल के लोग भारत में बिना किसी वीजा परमिशन के, बिना किसी पासपोर्ट के आ जा सकते हैं। ये हम दोनों मतलब दोनों देशों के बीच में एक समझौता हो रखा है। तो ये पेपर में भी आया हुआ था और ये याद रखना आपको। अगला क्वेश्चन है मालदीव। मालदीव आप देखोगे बहुत छोटा सा देश है, ठीक है, मैप में एक बार आप देखना। मालदीव 1968 तक एक सल्तनत हुआ करता था। बाद में क्या हुआ, इसे एक गणतंत्र बना दिया गया। और यहाँ पे पहले अब अब जो शासन व्यवस्था थी, अध्यक्षात्मक प्रणाली शासन जो होती है, इसको अपनाया गया। ये क्या होती है अध्यक्षात्मक प्रणाली, इसके लिए क्लास इलेवंथ की वीडियो आप देख सकते हैं, वहाँ पे मैंने बहुत विस्तार में ये सारे शासन व्यवस्था को समझाया हुआ है। 2005 में के जून में क्या हुआ, 2005 के जून में मालदीव की संसद में बहुदलीय प्रणाली को अपनाने के पक्ष में मतदान किया गया, क्योंकि देखो यहाँ पे बाकी पार्टियां अलाउ नहीं थी, लेकिन 2005 में इन्होंने मांग की कि हमें भी चाहिए बहुत सारी पार्टियां, जैसे भारत में बहुदलीय व्यवस्था है, यानी बहुत सारी राजनीतिक पार्टियां जैसे कांग्रेस हो गई, बीजेपी हो गई और अन्य कई सारी पार्टियां हैं भारत में। ऐसे ही इन्होंने भी कहा कि हमें बहुदलीय प्रणाली की परमिशन चाहिए, इसके पक्ष में इन्होंने मतदान किया। फिर मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी, जिसको एमडीपी शॉर्ट में कहा जाता है, ये यहाँ की वो पार्टी है जिसका राजनीतिक मामलों में सबसे ज़्यादा प्रभुत्व है, ठीक है। तो इस इन सब पार्टियों ने क्या करा, इन सब चीज़ों को यहाँ पे मान लिया गया था। फिर 2005 के चुनाव के बाद मालदीव में लोकतंत्र मजबूत हुआ, क्योंकि चुनाव जो थे वो उसमें विपक्षी दलों को मान्यता दे दी गई थी। तो इस तरीके से ये जो है ये भी कहीं ना कहीं लोकतंत्र की तरफ चला। तो मालदीव की पूरी स्टोरी आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट है कि दक्षिण एशिया में एक क्वेश्चन ये पेपर में आता है, ये एनसीईआरटी की स्टेटमेंट उठा के आपसे एक क्वेश्चन पेपर में पूछा हुआ है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है कि दक्षिण एशिया में लोकतंत्र का रिकॉर्ड जो है वो मिला जुला रहा है, परंतु फिर भी जो जनता है वो लोकतंत्र का समर्थक है, यानी वहाँ पे जो जनसाधारण है, जनता है, वो लोकतंत्र की समर्थक है। इस कथन की आपको व्याख्या करनी है। तो यस, हम बोलेंगे कि दक्षिण एशिया में लोकतंत्र का रिकॉर्ड जो है वो मिला जुला रहा है, लेकिन यहाँ की जो जनता है, जनसाधारण है, वो लोकतंत्र के समर्थक है। ये कथन बिल्कुल सत्य है, सौ परसेंट सत्य है। कैसे हम इसको सत्य कहेंगे? देखिए क्या हुआ था कि दक्षिण एशिया के पांच देशों में एक सर्वेक्षण करवाया गया, यानी एक सर्वे कराया गया। सर्वे में कौन से देश शामिल थे?
ठीक है, तो इसमें बांग्लादेश था, भारत था, नेपाल था, पाकिस्तान और श्रीलंका, इन पाँच देशों को इस सर्वे में शामिल किया गया। और सर्वे में ये पता लगा कि जो यहाँ की जनता है ना, वो सबसे ज़्यादा जो है लोकतंत्र को पसंद करती है। जब जनता से पूछा गया कि आपको कैसा शासन चाहिए, तो सारी जनता ने क्या कहा, ज़्यादातर लोगों ने क्या करा कि हमको लोकतंत्र चाहिए। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन के आंसर को लिखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, यहाँ पे देखिए मालदीव से रिलेटेड ये एनसीईआरटी की कटिंग है। यहाँ पे देखिए क्या हुआ कि एक बार क्या हुआ, मालदीव में 1988 की बात है, श्रीलंका से कुछ गुंडे जो थे, तमिल सैनिक जो थे, वो यहाँ पे चले गए। उन्होंने क्या करा, हमला कर दिया। ऐसे में मालदीव ने आक्रमण जब यहाँ पे हुआ तो भारत से मदद मांगी। तो जब भारत को पता लगा ऐसा ऐसा वहाँ पे हुआ है, तो भारत ने अपनी वायुसेना और नौसेना को तुरंत भेज दिया और इस तरीके से मालदीव को बचाया गया। ठीक है, भारत ने मालदीव के आर्थिक विकास में, पर्यटन में और मत्स्य उद्योग में भी मदद की है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है शॉर्ट क्वेश्चन बना के, तो ये जो बताया इसे भी याद रखना। वैश्वीकरण क्या है, आज पूरी दुनिया कहीं ना कहीं जुड़ गई है वैश्वीकरण के कारण। जो चीज़ें पहले बहुत मुश्किल होती थी, बहुत ही लगता था इम्पॉसिबल है, आज वो चीज़ें बहुत आसानी से हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि आज के समय में टेक्नोलॉजी का विकास बहुत हो गया है और टेक्नोलॉजी का विकास ही कहीं ना कहीं वैश्वीकरण का एक कारण भी है। तो ये भी हम आगे बढ़ेंगे। तो वैश्वीकरण का क्या मतलब है, सबसे पहले ये समझते हैं। देखिए वैश्वीकरण का मतलब होता है प्रवाह। अब ये प्रवाह क्या होता है, आपके दिमाग में ही आएगा। प्रवाह का मतलब है कि किसी चीज़ का एक जगह से दूसरी जगह पहुंचना। ठीक है, अगर हम कोई व्यक्ति है या कोई विचार है या कोई वस्तु है या पूंजी है, एक जगह से दूसरी जगह पहुंच रही है, तो कहीं ना कहीं ये प्रवाह हो जाएगी। ठीक है, और यही एक कारण बन जाता है वैश्वीकरण का। तो प्रवाह जो है वो कई तरीके का हो सकता है। मान लो विचारों का एक, एक देश से दूसरे देश में पहुंचना, विश्व के एक हिस्से से दूसरे हिस्से में पहुंचना, ये भी एक तरह से प्रवाह है, इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल देके समझाता हूँ। जैसे मान लो आज से अगर हम 10 साल, 20 साल, 30 साल पीछे जाते हैं तो आपको पता लगेगा कि आज की तरह आज हर किसी के पास मोबाइल फ़ोन अवेलेबल है, सुविधाएँ अवेलेबल है। उस टाइम पे ये सुविधा नहीं होती थी। तब अपने विचारों को लोग कैसे पहुंचाते थे? मान लो कि कोई यूपी में रहता है और कोई दिल्ली में रहता है, इनको आपस में कांटेक्ट करना है तो कैसे करते थे? तो चिट्ठियाँ होती थी, चिट्ठी के जरिए अपनी बातें पहुंचाते थे। तो इसमें कितना ज़्यादा टाइम लग जाता था, ठीक है, कितनी ज़्यादा समस्याएं होती थी, दिक्कतें होती थी। वो कब चिट्ठी लिखेगा, वो कब भेजेगा, कब पोस्ट होगी, कब उस सामने वाले के पास पहुंचेगी, कब वो उसको पढ़ेगा, कब वो उसको रिप्लाई देगा, उसमें कितना समय लगेगा, बहुत लंबा प्रोसेस था। लेकिन बाद में क्या हुआ, टेक्नोलॉजी का विकास हुआ और मोबाइल फ़ोन आ गए, ठीक है, और आज के समय में अपनी बातों को हम कुछ सेकंडों में ही पहुंचा देते हैं सामने वाले के सामने, चाहे वो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में हो या एक देश से दूसरे देश में हो, कोई दिक्कत नहीं आज के समय में, ठीक है। तो कहीं ना कहीं यही चीज़ें जो है वैश्वीकरण के विकास में देखने को मिलेगी। आगे हम पढ़ेंगे विस्तार से। फिर वस्तुओं का एक जगह से दूसरे, मतलब एक देश से दूसरे देश में पहुंच पाना। आप देखते हो, आप मोबाइल वगैरह यूज़ करते हो, आप कभी देखना कि वो कौन सी कंपनी का मोबाइल है, कहाँ पे बना हुआ है, तो आप देखोगे कि विदेशों में बनने वाली चीज़ आज आसानी से भारत में उपलब्ध है।
भारत में बनने वाली चीज़ विदेशों में जाके उपलब्ध हो जाती है। ये सब कैसे, ये एक जाल है जो इधर से उधर सब कुछ हो पा रहा है, ये सब वैश्वीकरण के कारण हो पा रहा है, ठीक है। तो ये वस्तुओं का एक देश से दूसरे देश में पहुंचना, एक जगह से दूसरी जगह पहुंच पाना, ये भी एक तरह से प्रवाह हो जाएगा। पूंजी, आज के समय में पूंजी भी एक जगह से दूसरी जगह आसानी से पहुँच जाती है। चैप्टर में मैंने आपको डिटेल में पढ़ाया हुआ, चैप्टर की वीडियो को जरूर देख लेना एक बार, ठीक है। एक ये भी हो जाएगा कि बेहतर आजीविका की तलाश में, मान लो किसी को लगता है कि भाई वो इंडिया में रहता है, उसे लगता है इंडिया में अच्छा रोजगार नहीं है, या फिर कहीं और उसे उससे भी अच्छा रोजगार मिल सकता है, तो वो इंडिया को छोड़ के दूसरे देश में जा सकता है। या कोई दूसरे देश में रहता है, उसको लगता है कि उसके देश में ज़्यादा अच्छा रोजगार नहीं है या उसको ज़्यादा बेहतर सुविधा इंडिया में मिलती है, तो वो इंडिया में आ सकता है। तो ये सारी सुविधाएँ आज के समय में है और बहुत कम समय में पहुँच जाते हैं हवाई जहाज़ के द्वारा, ठीक है, एरोप्लेन के द्वारा, टाइम भी अब बहुत कम लगता है। ये सारी चीज़ें क्या हैं, कहीं ना कहीं ये टेक्नोलॉजी के कारण हो पाई हैं और यही कहीं ना कहीं एक वैश्वीकरण का प्रभाव भी देख देख सकते हैं, हम इसको प्रवाह मान सकते हैं, ठीक है, प्रवाह। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको आराम से समझ में आया होगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि वैश्वीकरण जो है ये आखिर क्यों हो पाया, ये पॉसिबल कैसे हो पाया है इतनी आसानी से? तो इसके पीछे कारण जो है एक ही कारण है, सबसे महत्वपूर्ण कारण, वो है टेक्नोलॉजी, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं प्रौद्योगिकी। अब जैसे मैंने आपको एग्जांपल बताया, पहले लोगों को चिट्ठी के द्वारा जब अपने संदेश पहुंचाते थे तो कितना ज़्यादा समय लगता था, लेकिन जब मोबाइल फ़ोन आ गया तो वही काम सेकंडों में हो जाता है। पहले जब गाड़ियाँ नहीं होती थी, ट्रेन नहीं होती थी, सुविधाएँ नहीं होती थी, तो लोग पैदल चल के यात्रा करते थे, तो कितना ज़्यादा टाइम लगता था, ठीक है। बाद में बैलगाड़ी आ गई, उसके ज़रिए लोग जाने लगे, तांगा वगैरह का बन गया था, उसके जरिए जाने लगे। फिर बाद में मोटर गाड़ियाँ आ गई, ट्रेन आ गई और ये सारी सुविधाएँ आ गई। जैसे जैसे मतलब टेक्नोलॉजी का विकास हुआ, वैसे वैसे लोगों की सुविधाएँ बढ़ती गई, सहूलियत होती गई और कहीं ना कहीं ये वैश्वीकरण के यही कारण बनते हैं, ठीक है। ये सारे जो है वैश्वीकरण के कारण बनते हैं, टेक्नोलॉजी का विकास। छपाई तकनीक, इसने क्रांति ला दी थी। जब कभी छपाई तकनीक नहीं होती थी तो किताबें वगैरह जो होती थी कैसे लिखी जाती थी, हाथ से लिखी जाती थी, जिसको पांडुलिपि कहते हैं। कितना ज़्यादा टाइम लगता था ये आपने पढ़ा है। लेकिन जब छपाई तकनीक आ गई तो एक ही दिन में ना जाने कितनी सारी किताबें छाप दी जाती थी और कितनी आसानी से विचारों को पहुंचाया जा सकता है आगे। तो वैश्वीकरण का कारण पूछे तो आप सबसे ज़्यादा ये लिखेंगे कि सबसे पहले ये लिखना है आपको टेक्नोलॉजी का विकास, और फिर उसके बाद ये कुछ दो तीन एग्जाम्पल ऐसे ऐसे लिख दोगे तो ये आपका आंसर सही बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, विश्वव्यापी पारस्परिक जुड़ाव के क्या अभिप्राय हैं, इसके कौन से घटक है। अब देखो ये अभी हम पढ़ चुके हैं, अब स्टार्टिंग में बताया था, लेकिन पेपर में ना क्वेश्चन लैंग्वेज घुमा के पूछा जाता है। तो ये पेपर में आपके बहुत बार आया है, सीबीएसई में कई बार आया है और ये रिपीट हुआ है क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, बार बार रिपीट होता है पेपर में, तो आपको याद रखना है।
तो देखिए, विश्वव्यापी पारस्परिक जुड़ाव, यानी विश्व जो है आज के समय में जुड़ता जा रहा है, यानी इसका मतलब है कि दुनिया के देशों का आपस में जुड़ना, इसको हम क्या बोलते हैं, पारस्परिक जुड़ाव। और ये क्यों हो पाया है? ये वैश्वीकरण के कारण आपस में जुड़ पाए हैं ये सभी देश, ठीक है। और विश्वव्यापी पारस्परिक जुड़ाव के जो चार घटक है वो बहुत महत्वपूर्ण है। चार घटक को हम प्रवाह के रूप में भी जानते हैं, और ये प्रवाह अभी हमने जस्ट पढ़े थे थोड़ी देर पहले, विचारों का प्रवाह, विचार का मतलब एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना, पूंजी का एक जगह से दूसरी जगह पहुंचना, वस्तु का पहुंचना, बेहतर आजीविका की तलाश में लोगों का पहुंचना, ये सब है। और ये आंसर भी आपको सीबीएसई के आंसर की जो आई थी ना क्वेश्चन पेपर की, वहां से लिया है मैंने, बिल्कुल सेम लैंग्वेज में आपको वहां पे मिलेगा। तो आपको बिल्कुल सीधे सटीक शब्दों में आपको ये दे दिया है। अब आपको क्या करना है, क्वेश्चन को देखना है, ध्यान से पढ़ना है, समझना है और इसको आपको पेपर में लिखना है। और आप इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं ताकि आपका क्वेश्चन आंसर बनते रहे साथ के साथ। एक क्वेश्चन ये है कि वैश्वीकरण में प्रौद्योगिकी का क्या योगदान है, टेक्नोलॉजी का क्या योगदान है। अब देखिए जस्ट अभी हमने पढ़ा था, अब आप आराम से कर दोगे इसे। टेक्नोलॉजी के कारण ही तो आज ये सब कुछ संभव हो पाया है। सोचिए कि अगर टेक्नोलॉजी ना होती तो आज हम कैसे जी रहे होते और किस लेवल पे जी रहे होते। आज से सौ साल पहले अगर हम देखते हैं समाज कैसा था, आज के समय में हमारे पास बहुत सारी सुविधाएं हैं, लेकिन सौ साल पहले ये चीज़ों का विकास नहीं हुआ था तो नहीं हो पाती थी, तो कितनी दिक्कतें होती थी। तो देखिए यहाँ पे हम कह सकते हैं कि वैश्वीकरण में टेक्नोलॉजी का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है, ठीक है, सबसे महत्वपूर्ण योगदान है तो वो टेक्नोलॉजी का है। आज टेलीग्राफ, टेलीफोन, माइक्रोचिप, इन सब के आविष्कार के कारण विचार आराम से पहुंच जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह, पूंजी, वस्तु, लोगों की आवाजाही, ये सब आसानी से हो पाई है। अगर ये सब नहीं हो पाता ना, विकास नहीं होता, तो आज कहीं ना कहीं हम भी काफ़ी मतलब अभाव में जी रहे होते हैं। इससे वैश्वीकरण का प्रसार जो है काफ़ी तेज़ी से हुआ, ठीक है। इसके परिणाम स्वरूप आज की दुनिया में, आज के विश्व में एक क्षेत्र में होने वाली घटना जो है उससे केवल वो क्षेत्र प्रभावित नहीं होता, बल्कि दूसरे क्षेत्रों पर भी उसका प्रभाव पड़ता है। अगर आज अमेरिका में कोई घटना हो जाए तो कहीं ना कहीं दुनिया के दूसरे देश भी उससे प्रभावित होंगे, ठीक है। ये सब कुछ वैश्वीकरण के कारण हो पाया है, क्योंकि अब क्या है भाई, मान लो अमेरिका में अकाल पड़ जाए, कोई दिक्कत हो जाए, तो वहाँ से जो चीज़ें आ रही हैं कहीं ना कहीं उस पर असर पड़ेगा, और वो चीज़ें भारत में आती हैं तो भारत वाले लोग भी उससे प्रभावित होंगे। तो समझ रहे हो, तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं आज के समय में वैश्वीकरण के कारण ही हो पाया है, क्योंकि वैश्वीकरण के कारण दुनिया के सभी देश एक दूसरे से जुड़ते जा रहे हैं, चाहे वो व्यापार के जरिए हों, चाहे वो अपने विचारों के जरिए हों, या और भी अन्य कारण हो सकते हैं, ठीक है। अब आपके सामने एक एग्जाम्पल दे रखा है, ये अच्छा एग्जाम्पल है, बुक में आपके दिया हुआ है, अच्छा एग्जाम्पल है। जैसे देखिए बर्ड फ्लू हो गया, सुनामी जैसी घटना हो गई, इससे केवल वो देश थोड़ी प्रभावित होता है जहाँ पे ये होता है, बल्कि दूसरे देश जो है वो भी प्रभावित हो जाते हैं, ठीक है। तो ये जो है ये महत्वपूर्ण एग्जाम्पल है आपके लिए। ठीक इसी तरह जब बड़ी आर्थिक घटनाएं होती हैं मान लो कहीं पे, तो उसका प्रभाव जो है वो मौजूदा स्थान पे और क्षेत्रीय प्रवेश तक ही सीमित नहीं रहता।
बल्कि पूरी दुनिया में उसको महसूस किया जाता है। टेक्नोलॉजी की सहायता से आज खाद्य पदार्थ, खाने पीने की जो चीज़ें हैं वो एक देश से दूसरे देश में आसानी से भेजी जा सकती है, ठीक है, चाहे वो हवाई जहाज़ के द्वारा भेजे जाए, चाहे वो पानी के जहाज़ के द्वारा भेजे जाए। टेक्नोलॉजी के विकास के कारण ही तो ये पॉसिबल हो पाया, वरना कहाँ हो पाता, आप सोचिए। आज के समय में इंटरनेट और कंप्यूटर से जुड़ी सेवाओं का विस्तार हुआ है, इसकी वजह से वस्तु और पूंजी का प्रवाह में तेजी आई है। अब देखिए पहले क्या होता था, हमें पैसे किसी को देने होते थे तो एक व्यक्ति पैसे लेकर जाएगा, दूसरे व्यक्ति को देकर आएगा, हो सकता है उसमें बहुत सारा समय लग जाए, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाए, तरीका सेफ ना हो, कुछ भी हो सकता है। लेकिन आज के समय में क्या है, आज के समय में वन क्लिक में आप यूपीआई के जरिए, बैंक ट्रांसफ़र के जरिए आप वन क्लिक में अपने पैसे दूसरे के खाते में भेज सकते हैं। कितना आसान हो गया, ये सब कैसे हो पाया है? कहीं ना कहीं इसमें इंटरनेट और ये जो टेक्नोलॉजी है कहीं ना कहीं ये है, तो ये भी एक अच्छा एग्जाम्पल है, आप ऐसा भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब राज्यों में, यानी अब राज्य के पास, यहाँ पे राज्य का मतलब सरकार से है, ठीक है, सरकार से, यानी अब राज्य में आधुनिक टेक्नोलॉजी मौजूद है, जिसकी सहायता से जो सरकार है वो क्या करती है, अपने नागरिकों के बारे में सूचनाएँ जुटा सकती है। इस सूचना के दम पे जो यहाँ पे राज्य का मतलब सरकार से याद रखना, ठीक है, यहाँ पे मतलब राज्य जो है <coughs> सॉरी, अब राज्य जो है वो ज़्यादा कारगर ढंग से काम कर सकती है, ठीक है, तो उसकी क्षमता बढ़ी है, हम ये भी कह सकते हैं। तो ये कुछ पॉइंट हो जाएंगे। आगे देखिए, नोट्स जो है आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे, उसके लिए आपको Eklavya study point dot com है, आप वहाँ पे जाके सर्च कर सकते हैं गूगल में, आपको नोट्स मिल जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, ये पेपर में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। ज़्यादातर देखिए पेपर में क्या पूछे जाते हैं, मैं आपको क्वेश्चन बता देता हूँ। सबसे पहले ये पूछा जाता है वैश्वीकरण क्या है, फिर आपसे पूछा जाता है वैश्वीकरण के राजनीतिक परिणाम बताओ, आर्थिक परिणाम बताओ और सांस्कृतिक परिणाम बताओ। इनमें से क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत आता है पेपर में कि वैश्वीकरण के राजनीतिक प्रभाव या परिणाम बताओ, या देखिए लैंग्वेज को घुमा के भी पूछा गया है पेपर में, ये आपके 2012 में पेपर में आया हुआ है कि वैश्वीकरण के संदर्भ में विकासशील देशों में राज्य की बदलती भूमिका का आलोचनात्मक मूल्यांकन करो, या फिर वैश्वीकरण की राजनीतिक परिणतियां क्या हुई ये बताइए। तो ये तीनों क्वेश्चन एक ही है, लैंग्वेज घुमा दी है थोड़ी सी, समझो यहाँ पे एक बार ध्यान से देख लो क्वेश्चन को। अब इसके आंसर पे बात करते हैं। देखिए वैश्वीकरण के कारण राजनीतिक जो बदलाव है काफी ज्यादा देखने को मिलते हैं, समझते हैं इसको। विकासशील देशों में राज्य की, राज्य का मतलब यहाँ पे सरकार से होता है, ठीक है, Pol Science की अपनी एक अलग भाषा भाषा है और यहाँ पे राज्य का मतलब यहाँ पे सरकार से। विकासशील देशों में राज्य की भूमिका महत्वपूर्ण होती है, यानी सरकार की भूमिका महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि इन देशों में गरीबी है, बेरोजगारी है, स्वास्थ्य सुविधाओं का अभाव है, शिक्षा की कमी है, ठीक है, ऐसी बहुत सारी समस्याएं जो है यहाँ पे विद्यमान है। और इन समस्याओं का समाधान करना किसका कर्तव्य होता है, राज्य का। राज्य का मतलब यहाँ पे सत्ता से है, सरकार से है, ठीक है। इसका कर्तव्य होता है कि प्रथम कर्तव्य इनका ये है कि इन समस्याओं से अपनी जनता को निकालें, गरीबी खत्म करें, बेरोजगारी खत्म करें, ये इनका काम होता है।
इसलिए राज्य का स्वरूप जो है वो होता है कल्याणकारी राज्य, यानी राज्य जो है, सरकार जो है वो कल्याणकारी काम करेगी, जनता के फायदे के लिए काम करेगी। गरीबी हटाना, उनको रोजगार देना, उनको शिक्षा देना, सुरक्षा देना, ये सब किसका काम है? राज्य का काम है, यानी सरकार का काम है। लेकिन अब देखो बदला कैसे है, लेकिन वैश्वीकरण के परिणाम स्वरूप जब से वैश्वीकरण वाली व्यवस्था आई है, अब विकासशील देशों में राज्य की भूमिका जो है इसमें बदलाव आया है, ठीक है। बदलाव जो है वो किस इस प्रकार से है। अब ये पॉइंट जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये आपको लिखना है डायरेक्ट। हो सकता है पेपर में सीधा सीधा आपसे ये पूछें कि बताइए वैश्वीकरण के कोई चार राजनीतिक परिणाम बताएं, तो आपको फिर वहां पे ये चीजें नहीं लिखनी है, आपको सीधा ये पॉइंट लिख देने हैं, ठीक है, जो आपके सामने आगे लिखे हुए हैं। मैंने आपको समझा रहा हूँ विस्तार से, इसलिए मैंने ये पॉइंट सारे आपको लिख के बताए हैं। अब देखो, राज्य की शक्ति में कमी आई है, कल्याणकारी राज्य की धारणा का स्थान जो है अब न्यूनतम हस्तक्षेपकारी राज्य ने ले लिया है। क्या था भाई, पहले जो राज्य होता था यानी जो सरकार थी उसका काम होता था जनता की भलाई के लिए ज़्यादा से ज़्यादा काम करना, यानी कल्याणकारी राज्य होता था पहले वो, जनता के लिए अच्छी अच्छी योजनाएं बनाना सब कुछ। लेकिन अब ये चीज़ें धीरे धीरे धुंधली हो रही है, अब न्यूनतम हस्तक्षेपकारी यानी सरकार अब कम से कम हस्तक्षेप करेगी, ये वाला काम अब हो रहा है, ठीक है। राज्य जो है वो अपने आप को कुछ एक मुख्य मामलों तक यानी कुछ मुख्य काम में वहां तक सीमित रखता है। जैसे मान लो कानून बनाना सरकार का काम है, वो कानून बनाएगी, और अपने नागरिकों को सुरक्षा देना ये उसका काम है, वो सुरक्षा देगी, ठीक है। राज्य जो है अब कल्याणकारी काम की ओर कम ध्यान देता है। राज्य के स्थान पर अब बाजार जो है वो आर्थिक और सामाजिक प्राथमिकताओं को मुख्य निर्धारक है, क्योंकि आज के समय में वैश्वीकरण का दौर है। अब बाजार, कंपटीशन, प्रतिस्पर्धा, पूंजीवाद, ये चीजें ज्यादा महत्वपूर्ण हो गई है। तो सरकार जो है अपने आप को कुछ मेन कामों तक सीमित रखती है, जैसे कानून बनाना, जनता को सुरक्षा देना, बाकी सारी चीजें जो है वो बाजार अब कहीं ना कहीं नियंत्रण करता है। बहुराष्ट्रीय कंपनियां जो मल्टीनेशनल कंपनी होती हैं, इनके आने से विकासशील देशों में सरकारों द्वारा अपने दम पर फैसला लेने की क्षमता में कमी आई है। क्योंकि देखो जो एमएनसी है, मल्टीनेशनल कंपनी है, बहुराष्ट्रीय कंपनी है, इस जब ये बाहर की कंपनियां विकासशील देशों में आती हैं, निवेश करती हैं, तो इससे प्रॉफिट होता है बहुत ज़्यादा। इसको होता है सरकार को भी फायदा होता है, जनता को भी फायदा होता है, क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा रोजगार मिलते हैं, ठीक है, काफ़ी फायदे होते हैं। तो कहीं ना कहीं अब ये ऐसे में ये जो कंपनियां होती हैं इनका महत्व बढ़ जाता है, ठीक है। अपने दम पे सरकार जो फैसले बहुत ज़्यादा नहीं ले सकती है, कहीं ना कहीं इनका भी महत्व बढ़ता है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे बताई है। इसके अलावा देखिए क्या है, लेकिन इसके साथ ये भी सत्य है कि वैश्वीकरण के परिणाम स्वरूप अब राज्यों के पास अध्या-, अ, अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी भी आ गई है, यानी अब बिल्कुल लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जो है वो भी आ गई है सरकार के हाथ में। अब सरकार अगर चाहे तो अपने नागरिकों के बारे में हर प्रकार की सूचनाएं जुटा सकती है, अधिक कारगर ढंग से काम कर सकती है चाहे तो सरकार, ये भी सत्य है, ठीक है। तो ये पॉइंट जो है ये राजनीतिक कुछ परिणाम हो जाएंगे, आप इस तरीके के पॉइंट लिख सकते हो और ये इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद कर सकते हैं, समझ सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आर्थिक परिणाम, ये भी अलग-अलग लैंग्वेज में पूछा जाता है, तो आपको ये पॉइंट याद रखने हैं वैश्वीकरण के आर्थिक परिणाम में क्या-क्या आएंगे।
चलिए देखते हैं वैश्वीकरण के कारण क्या हुआ है। आर्थिक परिणाम देखिए, राजनीतिक तो पढ़ लिया हमने, अब आर्थिक पढ़ेंगे। इसके कारण क्या है, पूरे विश्व में वस्तुओं के व्यापार में वृद्धि हुई है। पहले क्या होता था, सभी देश ना पाबंदियां लगाते थे कि भाई अपनी चीज़ों को बाहर नहीं बेचेंगे, ठीक है, अपने देश के लिए अपनी चीज़ों को संरक्षण देते थे अपने देश की कंपनियों को। इससे क्या हुआ, उन देशों में कंपटीशन कम रहा, ठीक है, क्वालिटी में सुधार नहीं हुआ। लेकिन जब वैश्वीकरण के तहत विकास हुआ, आर्थिक विकास हुआ, तो उसके तहत क्या हुआ, मार्केट में अलग-अलग कंपनियां आ गई, उनके प्रोडक्ट आने शुरू हो गए, कंपटीशन हुआ, तो कंपटीशन हुआ तो चीज़ों के प्राइस घटे और लोगों के सामने ऑप्शन बढ़े। तो ये सब कैसे पॉसिबल हो पाया है वैश्वीकरण के कारण, और ये वैश्वीकरण के आर्थिक परिणाम में आएगा, ये पॉइंट आपको याद रखना है। यानी वैश्वीकरण के कारण पूरी दुनिया में वस्तुओं के व्यापार में तेजी आई है, क्योंकि पहले जो थे आयात पे प्रतिबंध लगाते थे, ठीक है, लेकिन अब क्या है, पहले की तरह अब आयात पे प्रतिबंध नहीं लगाए जाते। पहले लगाए जाते थे, संरक्षणवाद की नीति अपनाते थे, पर अब नहीं लगाते। अब चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा कंपटीशन हो, हमारी चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा बिके दुनिया के दूसरे देशों में। आज चाइना जो है, दुनिया भर की चाइना की चीज़ें जो है दुनिया भर के देशों में बेची जाती है बहुत ज़्यादा, इसलिए चाइना क्या है इतना अमीर होता जा रहा है। तो कॉम्पिटिशन का ज़माना है, समझ रहे हो ना, ये सब वैश्वीकरण के तहत हो पाया। पूंजी की आवाजाही में वृद्धि हुई है, क्योंकि जो निवेश करता है वो अपना धन जो है वो दूसरे देश में भी निवेश कर सकते हैं, ठीक है, चाहे वो शेयर मार्केट हो या फिर अन्य तरीके भी हो सकते हैं, उसके तहत भी कर सकते हैं। विशेषकर विकासशील देशों में जहां उन्हें ज़्यादा लाभ होता है, क्योंकि ज़्यादातर लाभ जो होता है वो विकासशील देशों में होता है, क्योंकि यहाँ पे विकास कर रहे होते हैं, ठीक है, जो डेवलप हो चुके होते हैं वहाँ पे उतना ज़्यादा लाभ नहीं होता, लेकिन जो डेवलपिंग होते हैं वहाँ पे ज़्यादा लाभ होता है। विचारों का विस्तार हो पाया है, इंटरनेट और कंप्यूटर से जुड़ी सेवाओं का विस्तार हो रहा है, ठीक है। विकसित देश जो है वो क्या करते हैं, अपनी वीजा नीति कठोर बना लेते हैं, ताकि मतलब हर छोटे मोटे देश से लोग वहाँ पे आसानी से ना पाएँ, उनके रोजगार को ना छीन सकें, इसलिए निजीकरण और पूंजीवाद को बढ़ावा मिल रहा है। आज के समय में ये जो मार्केट वाला सिस्टम चल रहा है, जो कंपटीशन चल रहा है, ये कहीं ना कहीं पूंजीवादी व्यवस्था के तहत हो पाया है, समझ रहे हो। चाइना भी अगर डेवलप हुआ है ना, तो वो भी कहीं ना कहीं इसी व्यवस्था के कारण हुआ है। आपने पढ़ा होगा कि 1978 से पहले जब चाइना ज़्यादा किसी से व्यापार नहीं करता था तो चाइना में बहुत दिक्कतें थी, लेकिन जब उसने मुक्त द्वार की नीति अपनाई, पूरी दुनिया में व्यापार करना शुरू करा, अपना प्रोडक्ट दुनिया के दूसरे देशों में बेचना शुरू करा, उसके बाद क्या हुआ, चाइना को बहुत फायदा हुआ और काफ़ी डेवलप हुआ। तो आज के समय में ये है कि हर देश चाहता है कि उसका जो वहाँ पे बनने वाले प्रोडक्ट है वो दूसरे देशों में जाके बिके, क्योंकि उससे उनको विदेशी मुद्रा मिलती है, ठीक है। और जब ज़्यादा से ज़्यादा भाई दूसरे देशों में निवेश करेंगे तो वहाँ पे लोगों को रोजगार भी मिलता है, बाजार में कंपटीशन बढ़ता है, कंपटीशन बढ़ता है। ये आप चैप्टर की वीडियो को जरूर देखना, वहाँ पे एग्जाम्पल बहुत सारे दे रखे हैं मैंने, ठीक है। बाजार में विभिन्न देशों के उत्पाद आज के समय में आसानी से उपलब्ध हो पाए ना, तो ये भी वैश्वीकरण के तहत है। आज अमेरिका में बनी हुई चीज़ आप आराम से अमेजोन के थ्रू आप अपने घर पे मंगा सकते हैं, या कोई भी अमेजोन फ्लिपकार्ट ऑन मतलब ऑनलाइन शॉपिंग के जरिए आप आराम से मंगा सकते हैं। तो आप समझ रहे हैं ना, ये सब कुछ आसान हो पाया तो ये वैश्वीकरण के कारण, और ये इसके आर्थिक परिणाम में ये पॉइंट आएंगे, ये जितने भी आ रहे हैं ध्यान से देख लो एक बार ये पॉइंट।
अगला क्वेश्चन है वैश्वीकरण के सांस्कृतिक परिणाम। इनमें से एक क्वेश्चन ज्यादातर इस चैप्टर से आता है, या तो आर्थिक पूछते हैं या राजनीतिक या सांस्कृतिक। तो तीनों क्वेश्चन आपको आने चाहिए। सांस्कृतिक बहुत आसान है। देखिए वैश्वीकरण के तहत क्या हो रहा है, दुनिया भर में पश्चिमी देशों की संस्कृति जो है वो ज़्यादा मतलब लोकप्रिय होती जा रही है, समझ रहे हो। तो ये चीज़ें बदलाव हो रहा है। तो देखिए क्या हो रहा है, हमारे खान पान में बदलाव आ रहा है। कहाँ हम दूध दी दूध दही ये सारी चीज़ें घी वगैरह खाने वाले लोग आज कहीं ना कहीं हम चाउमीन, पिज़्ज़ा, मोमोज, बर्गर की तरफ जा रहे हैं। ये सभी पश्चिमी सभ्यता की तरफ जा रहे हैं। हमारे खान पान में बहुत ज़्यादा बदलाव आ रहा है। रहन सहन में बदलाव, आपको पता है धोती कुर्ता पहना जाता था, कुर्ते पजामे पहने जाते थे, आज के समय में जीन्स वगैरह ने उसकी जगह ले ली है। पहनावा हमारा बदलता जा रहा है, ठीक है। अगर आज से सौ साल पीछे जाओगे तो आपको पता लगेगा कि हमारी संस्कृति में क्या चीज़ें थी और आज के समय में कितना ज़्यादा मॉडर्न होते जा रहे हैं तो हमारी संस्कृति किस तरीके से बदल रही है। हम सही तरीके से देखें तो हमारी संस्कृति का ह्रास हो रहा है, यानी हमारी जो पुरानी प्राचीन संस्कृति थी उसका ह्रास हो रहा है और कहीं ना कहीं हम आधुनिक बनने के चक्कर में विदेशी संस्कृति को अपनाते जा रहे हैं। अमेरिकी संस्कृतियों की तरफ हमारा ज़्यादा झुकाव हो रहा है, पश्चिमी देशों की सभ्यता की तरफ हमारा ज़्यादा झुकाव हो रहा है। महिलाओं की स्थिति में कुछ जगह पे कमी भी देखने को मिलती है तो कुछ जगह पे सुधार भी आ रहा है। पहले क्या माना जाता था कि महिलाओं को ज़्यादा पढ़ाना नहीं चाहिए क्योंकि शादी के बाद चूल्हा चौका करना है, ऐसा मानते थे। तो उस वो विचारधारा बदली है, उसमें सुधार आया कि आज के समय में लड़कियों को पढ़ाया जाता है। लेकिन कुछ उनकी स्थिति में कमी भी आ रही है कि उनको एक उपभोग की वस्तु की तरह दिखाया जाता है, जैसा मीडिया और न्यूज़ में और फिल्मों में आप देखते हैं, तो कहीं ना कहीं उनकी स्थिति में कमी भी आई है। तो दोनों तरह के देखने को मिलते हैं, ठीक है। विदेशी फिल्म, विदेशी त्यौहार, विदेशी संगीत की तरफ रुझान बढ़ रहा है, ये भी कहीं ना कहीं सांस्कृतिक परिणाम है। रूढ़िवादिता धीरे धीरे खत्म होती जा रही है और लोगों के विचारों में बदलाव आ रहा है। पहले लोग रूढ़िवादी ज़्यादा होते थे, लेकिन अब जैसे जैसे समय बदल रहा है तो रूढ़िवादिता, पुरानी मान्यताएं खत्म होती जा रही है। विदेशी संस्कृति का प्रसार हो रहा है, ये सारा ठीक है। तो ये सारे के सारे हमारे सांस्कृतिक परिणाम बनते हैं। तो I hope आपको ये बहुत आसान लगा होगा। ये आपको याद रखने, पेपर में चार नंबर का क्वेश्चन ज़्यादा ज़्यादा आएगा तो आपको चार पाँच कोई भी अच्छे से पॉइंट लिख देने हैं यहाँ से, और थोड़ा थोड़ा उसको दो दो लाइन में एक्सप्लेन कर देना, बस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ये पेपर में काफ़ी आता है, सीबीएसई रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीट होता है, ठीक है। वैश्वीकरण ने भारत को कैसे प्रभावित किया है और भारत कैसे वैश्वीकरण को प्रभावित कर रहा है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पहले मैं ये बताऊंगा कि वैश्वीकरण ने भारत को कैसे प्रभावित किया है, इसके बाद अगली स्लाइड में हम बात करेंगे कि भारत कैसे वैश्वीकरण को प्रभावित कर रहा है। तो चलिए देखते हैं। वैश्वीकरण के कारण भारत ने विभिन्न क्षेत्र जैसे कि मान लो व्यापार और निवेश पर बाधाएं हटा दी है। पहले क्या होता था कि आज़ादी के बाद भारत ने अपनी कंपनियों को ग्रो, भारत की जो कंपनी थी उनको ग्रो करने के लिए, उनका विकास करने के लिए संरक्षणवाद की नीति अपना ली थी कि हम क्या करेंगे, अपने देश में बने हुए जो चीज़ है, आइटम है, उसको यूज़ करेंगे और बाहर की जो विदेशी चीज़ आती है उसको कम से कम यूज़ करेंगे, विदेशी चीज़ों का बहिष्कार करेंगे और अपने यहाँ बनी हुई चीज़ों को करेंगे, ठीक है, यूज़ करेंगे। इससे फ़ायदा नुकसान क्या था? फ़ायदा तो ये था कि अपनी कंपनियां डेवलप होंगी, उनको फ़ायदा मिलेगा, लेकिन इससे नुकसान क्या था भाई, मार्केट में कंपटीशन नहीं आ पाएगा, ठीक है, जब मार्केट में कंपटीशन नहीं होगा, अब आपके पास मान लो एक ही ब्रांड का फ़ोन अवेलेबल हो देश में, दूसरे ब्रांड के अवेलेबल ना हो तो आपको मजबूर होकर वही खरीदना पड़ेगा और ऐसे में उसकी कहीं ना कहीं मनमानी चलेगी। वो क्या करेगा भाई, आपको कम फीचर देगा और ज़्यादा पैसे लेगा। लेकिन जब दुनिया भर की कंपनियाँ आ जाएँगी अपने अपने फ़ोन लेकर तो उनके बीच में कंपटीशन होगा। अब भाई ये ज़्यादा फीचर देंगे, वो अपने प्राइस घटाएगा, वो कम प्राइस में और सुविधाएँ देगा, वो क्योंकि ग्राहकों को अट्रैक्ट करना है, तो ये हो जाएगा। तो यही जो चीज़ें थी, ये चीज़ें नहीं हो पा रही थी, ठीक है। तो जब हम मतलब अपने ऊपर निर्भर थे ना, तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं क्या हो रहा था, ज़्यादा डेवलप नहीं हो पा रहा था। लेकिन बाद में क्या, ये बाधाएँ जो थी हटा दी सरकार ने, और इसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ, विदेशी कंपनियों ने यहाँ पे निवेश करना शुरू करा, वो भी यहाँ पे अपने प्रोडक्ट को लाना उन्होंने शुरू कर दिया। तो इससे कंपटीशन आया, प्राइस घटे और क्वालिटी बढ़ी। आगे देखिए, मल्टीनेशनल कंपनियाँ जो होती है, बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ जो होती है, इनको कई प्रकार की सुविधाएँ दी गई। सरकार ने इनको अट्रैक्ट किया कि आओ यहाँ पे हमारे देश में आओ, क्योंकि इनके आने से क्या होता है, रोजगार भी मिलता है, ये भी आपको याद रखना है। वैश्वीकरण से उपभोक्ताओं के लिए बाजार में वस्तुओं की पसंद और नापसंद का दायरा बढ़ता है, क्योंकि अब आपके सामने कंपटीशन बहुत है। अगर आप मोबाइल आज की डेट में सर्च करते हो तो ना जाने कितने तरह के आपको मोबाइल मिल जाते हैं आसानी से। आप टीवी लेने जाते हैं तो आपको अलग-अलग देशों से बनाए हुए प्रोडक्ट आपको आराम से मिल जाते हैं, बहुत सारे फीचर मिल जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपके पास चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं, तो आपके पास पसंद नापसंद का दायरा जो है बढ़ जाएगा। मान लो अगर आपके पास एक ही कंपनी की चीज़ मिले और दूसरी मिलती ना हो, तो फिर आपको मजबूर होकर लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये चीज़ें है, जब ये सब होता है तो उच्च क्वालिटी की, उच्च कोटि की चीज़ें आपको मिलने लग जाएँगी, ठीक है। और स्वास्थ्य संबंधी सेवाएँ भी आपको अच्छी प्राप्त होने लगी धीरे धीरे, क्योंकि यहाँ पे भी चीज़ें होने लगी। सुविधाएँ बढ़ गई हैं, ठीक है। सुविधाएँ बढ़ने के कारण जीवन का जो स्तर है उसमें भी सुधार होने लगा है। तो ये सब भारत, वैश्वीकरण ने भारत को कैसे प्रभावित किया, तो ये पॉइंट आप यहाँ पे लिखेंगे। अब अगला पॉइंट आपका ये बनेगा कि भारत ने कैसे वैश्वीकरण को प्रभावित किया, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ये पेपर में पूछा जाता है। तो देखिए, भारत में वैश्वीकरण के अंतर्गत उदारीकरण की नीति अपनाई, क्योंकि देखो हमने संरक्षणवाद की नीति अपनाई थी कि अपने देश में बनी हुई चीज को हम यूज करेंगे, अपने देश की कंपनियों को फायदा पहुंचाएँगे, बाहर की कंपनियों का हम क्या करेंगे, बहिष्कार करेंगे, ये चलता था। लेकिन जब देखा कि दुनिया जो है चाइना जैसे देश व्यापार कर करके बहुत डेवलप हो गए और हम कहीं ना कहीं पिछड़ रहे हैं, तो फिर बाद में हमारी नई आर्थिक नीति आई, उसके तहत हमने उदारीकरण की नीति अपनाई। और अब हमने जो आयात पे जो हम पहले प्रतिबंध लगाते थे, ठीक है, वो हमने समाप्त कर दिया कि नहीं, अब बाहर से जो आने वाली चीज़ें उसको भी खरीदेंगे ताकि मार्केट में कंपटीशन हो। विदेशी निवेश को आकर्षित करने के लिए सरकार ने खुद सुविधाएँ दी कि आओ हमारे देश में निवेश करो, ठीक है। विशेष आर्थिक क्षेत्रों की स्थापना की और उनको अट्रैक्ट करने के लिए कई सारे रूल्स बनाए। वैश्वीकरण आर्थिक व्यवस्था में विकासशील देशों के हितों को महत्व देना भारत की नीति है महत्वपूर्ण, और भारत ने समय-समय पर विकासशील देशों के हितों की रक्षा के लिए इंटरनेशनल लेवल पे भी आवाज़ उठाई है, ठीक है। वैश्वीकरण के फायदे जरूर हैं पर इसके कुछ नुकसान भी है, लेकिन केवल अगर हम देखें नुकसान नहीं है, कुछ कुछ फायदे भी हैं, तो दोनों तरह के आपके यहाँ पे पॉइंट बन जाते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, सामाजिक सुरक्षा कवच से क्या अभिप्राय है? सीबीएसई में आया हुआ क्वेश्चन है, ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ले रखे हैं मैंने यहाँ पे, रिपीटेड क्वेश्चन है, ध्यान रखें। तो देखिए, सामाजिक सुरक्षा कवच का मतलब है यहाँ पे ऐसी व्यवस्था से है जिसके अंतर्गत वैश्वीकरण के परिणाम स्वरूप सरकार पे आश्रित लोग, जो सरकार पे आश्रित हैं जो लोग, उनके लिए नौकरी और उनके लिए जन कल्याण की जो सुविधाएँ होती है, इसका उपाय करने पे बल दिया जाता है। इसी को सामाजिक सुरक्षा कवच कहते हैं। यानी कि जो लोग सरकार पर निर्भर है, सरकार को उनके लिए, उनके रोजगार के लिए काम करना है, उनके जन कल्याण के लिए काम करना है, ये सामाजिक सुरक्षा कवच है। और ये लोग जो है ये कहीं ना कहीं वैश्वीकरण के दुष्प्रभाव से बचाने के लिए है। तो मैंने आपको शुरू में बताया था वैश्वीकरण के फायदे भी बहुत हैं, पर इसके कुछ नुकसान भी हैं, तो दोनों चीज़ें ध्यान रखनी है। अब एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, इसमें ना बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। एक क्वेश्चन है कि सामाजिक समरूपता और सामाजिक विभिन्नीकरण में क्या अंतर है, ठीक है। तो देखिए, समरूपता पहले पढ़ेंगे और विभिन्नीकरण अगली स्लाइड में पढ़ेंगे। मैंने दोनों को अलग-अलग कलर से कर रखा है ताकि आपको समझ में आए। तो देखिए, सांस्कृतिक समरूपता या सॉरी सांस्कृतिक समरूपता, ये सांस्कृतिक समरूपता का अर्थ होता है पश्चिमी संस्कृति का पूरे विश्व में फैलना। आपको पता है आज अमेरिकी और पश्चिमी देशों की जो संस्कृति है उसको, उससे हम बहुत प्रभावित हैं। चाहे हमारा रहन सहन हो, चाहे हमारा खान पान हो, चाहे हमारा पहनावा हो, हर चीज़ में आपको देखने को बदलाव मिल रहे हैं, ठीक है। तो सांस्कृतिक समरूपता का अर्थ है पश्चिमी संस्कृति का पूरी दुनिया में फैलना। आज पूरी दुनिया में पश्चिमी संस्कृति का इतना प्रसार हो गया, इतनी तेजी से फैल गई है ये कि एक वैश्विक संस्कृति का रूप ले रही है। यानी कि दुनिया भर में अब यही संस्कृति चलेगी। अगर ऐसा होता रहा तो जो, जो हमारे देश की जो प्राचीन संस्कृति थी, जो पुराने रिवाज थे, वो धीरे धीरे खत्म हो जाएंगे। हम बिल्कुल कहीं ना कहीं हम पश्चिमी संस्कृति के आधार ढल जाएंगे, इसके आधार पे हो जाएंगे, ठीक है। तो ये दिक्कतें थी। तो ये सामाजिक और सांस्कृतिक समरूपता के रूप में हम इसको देखते हैं। अगला है कि सांस्कृतिक विभिन्नीकरण का मतलब क्या है। सांस्कृतिक विभिन्नीकरण का मतलब होता है जहां पे संस्कृति में वैरायटी हो। तो देखिए, विभिन्न संस्कृतियां दूसरी संस्कृतियों की अच्छी बातों को अपनी संस्कृति में शामिल करती है, जिसके कारण प्रत्येक संस्कृति अनूठी बन जाती है। मान लो भाई चीन में कोई चीज़ अपनाई जाती है, मान लो भारत में कोई, मान लो कोई चीज़ चीन की संस्कृति है, भारत की संस्कृति है, और मान लो यहाँ पे श्रीलंका की संस्कृति है। तो अगर श्रीलंका के लोग अब भारत से कुछ चीज़ें अपनाते हैं, भारत की संस्कृति की कुछ चीज़ अपनाते हैं, तो ये कहीं ना कहीं ये क्या हो जाएगा, सांस्कृतिक विभिन्नीकरण हो जाएगा। ऐसे ही चाइना की चीज़ें हम अपना रहे हैं या हमारी चीज़ें चाइना वाले अपना रहे हैं, तो ये सांस्कृतिक विभिन्नीकरण हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको समझना है और ये सांस्कृतिक समरूपता समझना है और विभिन्नीकरण, क्योंकि हो सकता है पेपर में आपके क्वेश्चन पूछ लें और पेपर में आते हैं ऐसे क्वेश्चन।
वैश्वीकरण के विरोध में चलाए गए आंदोलन के बारे में बताना है आपको। तो वैश्वीकरण विरोधी कई आंदोलन चले हैं देश में, परंतु ये आंदोलन जो थे वो किसी एक विशेष कार्यक्रम के विरुद्ध थे। जैसे मान लो साम्राज्यवाद का रूप माना जाता था या किसी चीज़ के खिलाफ था, लेकिन क्या हुआ कि कुछ लोगों ने इकट्ठे होके वैश्वीकरण के कुछ मुद्दों को लेकर विरोध करना शुरू कर दिया। तो वो देखते हैं यहाँ पे 1999 में सिएटल जो एक जगह है, यहाँ पे विश्व व्यापार संगठन की मंत्री स्तरीय बैठक हुई थी, ठीक है। यहाँ पे आर्थिक रूप से जो शक्तिशाली देश हैं इनके द्वारा क्या होता था, व्यापार के गलत तौर तरीके अपनाए जाते थे। इसके खिलाफ लोगों ने प्रदर्शन करा कि जो ताकतवर देश है वो व्यापार के लिए गलत तरीके अपना रहे हैं। इसके खिलाफ क्या हुआ, लोगों ने विरोध करा। नव उदारवादी वैश्वीकरण के विरोध में एक मंच बनाया गया जिसको बोलते हैं वर्ल्ड सोशल फोरम। यहाँ पे मानव अधिकार कार्यकर्ता, पर्यावरणवादी, मजदूर लोग, युवा लोग, ये सब शामिल हुए और उन्होंने विरोध करा। कई बैठक हुई है इनकी, ब्राज़ील में हो गई है, दुबई में हो गई है, कीनिया में हो गई है, ठीक है। और तो ये आपको याद रखनी है पॉइंट, ये हो जाएगा आपका वैश्वीकरण के विरोध में चलाए गए आंदोलन। अब बात करते हैं वैश्वीकरण के विरोध में कोई चार कारण स्पष्ट करो, वैश्वीकरण का जो विरोध हुआ है उसके कारण बताइए। तो देखिए अगर भारत की बात करें तो भारत में वैश्वीकरण का विरोध जो है वो वामपंथी यानी जो लेफ्ट है उसने भी किया है, और जो दक्षिणपंथी यानी जो राइट विंग के होते हैं इन्होंने भी करा है। तो जो वामपंथी इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने कहा है कि वर्तमान वैश्वीकरण जो है वो विश्वव्यापी पूंजीवाद की एक विशेष व्यवस्था है, यानी ये पूंजीवाद के खिलाफ है। जो वामपंथी होते हैं वो पूंजीवाद के खिलाफ है। ये कहते हैं कि ये पूंजीवाद की ही एक व्यवस्था है वैश्वीकरण। इससे क्या होता है, अमीर लोग जो हैं वो और अमीर होते जा रहे हैं, गरीब की स्थिति और ज़्यादा दयनीय होती जा रही है, यानी गरीब गरीब होता जा रहा है, अमीर अमीर होता जा रहा है, यानी इसका फायदा केवल अमीरों को मिल रहा है, इसलिए वामपंथियों ने इसका विरोध करा। दक्षिणपंथी लोग हैं ये भी इसकी विरोध करते हैं। ये क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि राजनीतिक यानी वैश्वीकरण के चलते राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक प्रभाव के कारण ये बहुत ज़्यादा चिंतित हैं। इनका कहना है कि राजनीतिक रूप से राज्य जो है धीरे धीरे कमज़ोर होता है, और जब राज्य कमज़ोर होता है तो जनता को नुकसान होता है, ठीक है। और कुछ क्षेत्रों में आर्थिक निर्भरता का होना आवश्यक है। दक्षिणपंथी कहते हैं कि वैश्वीकरण ने संस्कृति को नुकसान पहुंचाया है, ठीक है, संस्कृति को नुकसान पहुंचाया है, ये भी बात सही है इनकी, तो ये भी पॉइंट हो जाएगा यहाँ पे। और देखिए पश्चिमी संस्कृति दुनिया पे लादी जा रही है। आपको पता है आज के समय में दुनिया भर के लोग कहीं ना कहीं पश्चिमी संस्कृति से प्रभावित हो रहे हैं। इससे क्या हो रहा है कि अमरीकी संस्कृति, पश्चिमी संस्कृति, हम इन चीज़ों को तो अपना रहे हैं, और हमारी जो प्राचीन धरोहर थी, सांस्कृतिक जो धरोहर थी, जो हम चीज़ें पहले मानते थे, वो चीज़ें धीरे धीरे कम होती जा रही हैं, ठीक है। केवल गरीब देशों में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में आज देखें तो इसका खतरा हो रहा है कि सारे आज अमेरिकी संस्कृति की तरफ ही झुक रहे हैं।
अगला है वैश्वीकरण से राज्यों की, राज्य का मतलब यहाँ पे सरकार से है, याद रखना। वैश्वीकरण से सरकार की क्षमता में कमी आई है। अब वो कल्याणकारी राज्य नहीं है, मतलब अब वो केवल जनता की भलाई के लिए काम नहीं करेगा केवल, बल्कि अब न्यूनतम हस्तक्षेपकारी हो गया है, यानी कि अब वो केवल कुछ कुछ मुद्दों पे ही सरकार करेगी, बाकी मुद्दे छोड़ दिया उन्होंने, ठीक है। तो ये भी एक मुद्दा बन जाता है। तो ये आपको यहाँ पे समझ में आया होगा। चैप्टर बड़ा है छोटा है, क्वेश्चन लिमिटेड ही बनते हैं आपके, इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते, और जो आपको क्वेश्चन करा रहा हूँ ना इसके बाहर नहीं आते क्वेश्चन, यही क्वेश्चन पेपर में आएंगे। तो देखिए अगला क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है, भारत और वैश्वीकरण का प्रतिरोध। तो इंडियन सोशल फोरम, इसके तहत भी वैश्वीकरण का भारत में विरोध हुआ है। जो वामपंथी है इन्होंने आर्थिक वैश्वीकरण के विरुद्ध, ठीक है, विरोध किया है। इन्होंने कहा है कि ये पूंजीवाद है और पूंजीवाद जो है ये कहीं ना कहीं अमीरों को तो फायदा पहुंचाता है, गरीबों को नुकसान पहुंचाता है। ऐसा कौन कहता है? ऐसा वामपंथी जो लेफ्टिस्ट है वो कहते हैं। औद्योगिक जो मजदूर हैं, जो किसान संगठन है, इन्होंने भी मल्टीनेशनल कंपनियों का विरोध करा है, जो बाहरी कंपनियां हैं। भारत का जो नीम का पेड़ होता है उसको अमेरिका और यूरोप की फर्म ने पेटेंट करा लिया अपने नाम से, और दवाइयाँ वगैरह, क्योंकि नीम आपको पता है दवाइयों में बहुत यूज़ होता है इसका, मेडिसिन वगैरह में, तो उसको अब पेटेंट करा के इसकी दवाइयाँ बना के दुनिया भर में बेचने का काम करते हैं। तो इसका भारत ने विरोध करा है। दक्षिणपंथी जो है वो कहते हैं कि भाई ये जो वैश्वीकरण है इसकी वजह से हमारी संस्कृति नष्ट होती जा रही है। लोग वैलेंटाइन डे मनाने लगे हैं और विदेशी त्यौहार, विदेशी फिल्में, विदेशी तौर तरीके को अपना रहे हैं, तो हमारी संस्कृति खत्म हो रही है। तो इस तरीके से भारत ने वैश्वीकरण, भारत में वैश्वीकरण का विरोध हुआ है, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आया होगा।